हेलो एवरीवन, स्वागत है pw only ias में। आज है हमारा chapter number twenty first, the Central Council of Ministers. शुरू करने से पहले एक थोड़ा सा इतिहास में पीछे जाओ। अभी हमने पिछली क्लास में प्राइम मिनिस्टर पढ़ लिया, अब हम पढ़ेंगे उनका मंत्री दल। तो हम पहली बात तो क्यों पढ़ रहे हैं यार, ये क्यों जरूरी है ये जानना कि मंत्रियों के पास क्या पावर है, मंत्री कौन होता है। देखो, अगर आप हिस्ट्री में जाओगे आपको याद आएंगे राजे महाराजे पुराने, आपने पिक्चरें देखी होंगी, जोधा अकबर। आपको पुराना जब आप हिस्ट्री याद करते हो तो उसमें आप देखते हो कि एक राजा हुआ करता था, उसका अपना कोई वजीर होता था या उसका अपना कोई ऐसा बीरबल या और कोई ऐसा अफसर जिसको उसने और अच्छा एक नोबल बना के रखा हुआ है, नवरत्न बना के रखे हैं। जैसे आप जोधा अकबर मूवी में अगर आपको याद हो तो एक टोडरमल हुआ करते थे जो उनके ट्रेजरार थे, जो उनके खजांची थे, जो मुगल खजाने की देखरेख करते थे। यानी कि टोडरमल उस समय के हिसाब से फाइनेंस मिनिस्टर थे वहां के। और जब हमने देखा कि अच्छा ये राजा ने ही इनको बनाया हुआ है, राजा ने जिसको चाहा उसको बना दिया अपना वजीर, उसको बना दिया अपना जिसे कहते हैं कि सेनापति, उसको किसी और को बना दिया अपना कोई राजदूत बना के भेज दिया। तो पहले राजा की चल रही है। राजा के बाद हमारे अंग्रेज आए। अंग्रेजों के जमाने में हमने देखा कि भैया एक वाइसरॉय साहब हैं, एक गवर्नर जनरल साहब हैं, वो जब चाहें जो कर रहे हैं, बंगाल का पार्टीशन कर दे रहे हैं, राउलेट एक्ट लगा दे रहे हैं, या कुछ ना कुछ ऐसा कर रहे हैं जो इंडियंस के हित में नहीं है, और इंडियंस से लूट रहे हैं। पैंतालीस ट्रिलियन हमारी जो संपत्ति है, इसका हमने आज की तारीख में अगर उसको इन्फ्लेशन एडजस्ट करके देखोगे तो इतनी अमाउंट ब्रिटेन हमारे यहां से लूट के लेके गया है। और इसके बाद तो जो जो डैमेज किया है लाइवलीहुड को, वो तो अलग बात है, किसी के किसी के माता पिता चले गए, किसी के कुछ और चले गए। कुल मिला के ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि वो एक ऐसी ताकत है, वो एक ऐसी सत्ता है जो लोगों से चुन के नहीं बैठी हुई है। अगर वो लोगों की होती, लोगों से चुन के जा रही होती, तो एक वो लोकतांत्रिक सत्ता होती, वो लोगों के हित की बात कर रही होती कि भाई इन्हीं जनता ने हमको चुन के भेजा है, फिर बाद में यही जनता हमको फिर फिर ये, ये फिर बाद में कोसेगी। तो अब इस चीज को ही हमने सॉल्व किया जब हम आजाद हुए। हमने कहा देखो भाई, कोई भी किसी के हाथ में एब्सोल्यूट पावर नहीं होगी, क्योंकि हम देख के भुगत चुके हैं। अब दूसरे जिसके पास पावर जाएगी तो भैया वो पावर ऐसी नहीं होगी कि एब्सोल्यूट है, वो पावर को वो तब एंजॉय कर सकता है जब उसके पास जनता का आशीर्वाद हो, यानी किसी पार्लियामेंट के किसी ना किसी हाउस का मेंबर बने, तब वो मंत्री बन सकता है। ऐसे करके हमने अपने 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 हमने सारे मिनिस्टर बनाए। मिनिस्टर माने वजीर पुराने जमाने के, तो क्योंकि अच्छा मिनिस्टर ही होंगे जो प्राइम मिनिस्टर को असिस्ट करते हैं सारे काम करने में। कोई एक डिफेंस मिनिस्टर होगा, कोई एक होम मिनिस्टर होगा, कोई एक विदेश मंत्री होगा, कोई वित्त मंत्री होगा, कोई कॉमर्स कोई कॉमर्स का ये पूरी मिनिस्ट्री देख रहे होंगे। तो हर चीज के मिनिस्टर हैं, रेलवे के मिनिस्टर हैं अपने सबके सब। लेकिन अब प्राइम मिनिस्टर को अगर किसी को अपॉइंट करना है कि साहब मैं चाहता हूं कि फलाना व्यक्ति बन जाए मेरा लॉ मिनिस्टर, ठीक है, जैसे पिछली क्लास में हमने देखा था कि आदित्य सर आपके लॉ मिनिस्टर बन चुके हैं, तो लॉ मिनिस्टर बनने के लिए मेरे पास जनता का आशीर्वाद पहले होना चाहिए।
कोई भी काम करने की मेरे पास अगर कोई आ, कोई शक्ति हो तो उसके पहले मेरे पास एक चीज हो जो है पीपल्स मैंडेट, लोगों का आशीर्वाद मेरे साथ हो कि हाँ साहब आप हमारे यहां से चुन के गए हो पार्लियामेंट, देश के लोकतंत्र के मंदिर में, तब आप आगे कुछ करो, तब तो आप बन सकते हो। अगर वो आशीर्वाद नहीं है तो आप फिर कोई और काम भी नहीं कर सकते जो पब्लिक जो पब्लिक डोमेन में हम जो एक जो एक मंत्री कर सकता है। अब इसको, इस चैप्टर को आगे खोलते हैं। शुरू में आए हैं हमारे कुछ क्वेश्चन, इनको हम बाद में देखेंगे, आप ही सॉल्व करोगे, मैं नहीं करूंगा। चलिए वापस चलते हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। क्या कहती है ये पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या है? हम पिछली कुछ क्लासों में समझ चुके हैं, ज्यादा भले ही हम नहीं समझे हो क्योंकि अभी पार्लियामेंट चैप्टर नहीं आया है, पर हम इतना जरूर समझ गए हैं कि ये जो मंत्री दल होते हैं, ये मोदी जी हैं, ये राजनाथ सिंह जी हैं, ये गृह मंत्री जी हैं, ये हमारे minister of road transport highways के मिनिस्टर हैं, तो ये सारे के सारे हमारे मंत्री दल हैं। इसका मतलब है कि ये है हमारा एग्जीक्यूटिव। अब ये एग्जीक्यूटिव टेम्पररी है, ये हर पांच साल में गद्दी से उतारा जाएगा, जनता के बीच में जाएंगे ये सब और डिसॉल्व हो जाएंगे। आपका जो फ्यूचर होगा वो परमानेंट एग्जीक्यूटिव का नेचर का होगा। मतलब आप एक बार जब ऑफिस में जाओगे तो आप प्रमोट होते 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 ही रिटायर होगे, ऐसा नहीं होगा आपको पांच साल बाद फिर से आई ए एस का एग्जाम लिखना पड़ेगा, वो नहीं होगा। अब जब ये एग्जीक्यूटिव, जब ये जब ये फॉर्म होना चाहता है, ये ये जो ये जो टेम्पररी एग्जीक्यूटिव है, तो ये कैसे होता है? ये होता ऐसे है कि साहब ये पहले बने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, यहां से आए, पहले ये गए अपने पार्लियामेंट में, इन्होंने कहा कि साहब हम अब जनता के यहां से चुन के आ गए, मैं हूं फलानी जगह से एम पी, आप हो फलानी जगह से एम पी, हम सब लोग हैं, हमारे पास मेजोरिटी भी सिद्ध हो गई और राष्ट्रपति जी ने आप हम सब में से मुझे चुना है पी एम, अब मुझे बनानी है अपनी मिनिस्टर, अप, अपने मंत्रियों का दल। तो यानी कि इन्हीं सब साढ़े पांच सौ लोगों में से five forty three plus two forty five, इन लोगों में से क्या होगा कि मैं अपने ऐसे सत्तर अस्सी लोग छांटूंगा जिनको कि मैं मंत्रालय दे सकूंगा। यानी कि इन्हीं लोगों में से आए हैं, तो अब ये लोग अब ये लोग जितने हैं इनमें से हो सकता है मैं इनको चुन लूं, मैं इनको चुन लूं, इनको चुन लूं, मैं हो सकता है विपक्ष में से भी चुन लूं, मेरा मन है, मैं प्राइम मिनिस्टर हूं, मेरा मैं आज खुश हूं, मैंने कह दिया जो पार्टी हारी हुई है, जो पार्टी अपोजिशन में बैठी हुई है, मुझे उससे भी मंत्री चाहिए, मैं बनाऊंगा उसे अपना डिफेंस मिनिस्टर। क्या पता अच्छा ही हो, इतना अच्छा नेता हो, इतना अच्छा उसमें कैलिबर हो उसका, इतना उसका विजडम हो, एक्सपीरियंस हो उसके पास, तो क्यों नहीं बनाऊंगा मैं। तो अब मैं पी एम हूं, मैं अपने सत्तर अस्सी दलों का एक ऐसा गुट बनाने जा रहा हूं जो कि पूरे देश का, पूरे सेंटर गवर्नमेंट का पूरी कमान संभालेंगे। ठीक है, अब यानी कि यहां से ही निकल के आए हैं ये executive is part of legislature, उल्टा नहीं है, legislature is not part of executive, no. ये है कुल मिला के सत्तर से अस्सी लोग, सेवेंटी टू एट्टी लोग, ऐसे समझ लो।
सत्तर अस्सी मंत्री हैं, कोई कोयले का मंत्री है, कोई टेक्सटाइल का मिनिस्टर है, कोई रेलवे का मिनिस्टर है, कोई एविएशन मिनिस्टर है, कोई डिफेंस, फॉरेन, सब चीजें सारे इतने ही होंगे, सत्तर से अस्सी लोग। अब इसके ऊपर भी पाबंदी है कि एक नम, एक नंबर से ज्यादा मिनिस्टर नहीं हो सकते हैं। अभी आगे देखते हैं वो क्यों वो क्यों है ऐसा। नाउ ये जो मिनिस्टर होते हैं ये कानून का पालन करवाते हैं, मतलब ये कानून को इंप्लीमेंट करवाते हैं, कानून का एप्लीकेशन होता है। कानून बना यहां से, इन सब लोगों ने ये इनको इनको अब जोड़ लो, ये जितने भी सेवन सेवेंटी प्लस लोग आ रहे हैं तो सेवन सेवेंटी एट, तो ये सब लोग क्या करते हैं, अब इन, अब इनमें से दो लोग वोट नहीं करते हैं। वो दो लोग कौन से हैं वो बताना जरा, ठीक है। यहाँ पे बारह लोग हैं, वैसे यहाँ पे बारह हैं, यहाँ पे दो लोग हैं। अब खैर वो दो अब तो रहे ही नहीं है। एनीवे, तो जब ये लोग मिलके कोई कानून पास कर देंगे, राष्ट्रपति का ठप्पा लग जाएगा उसके ऊपर और वो बिल एक्ट बन जाएगा, तब वो एक्ट का पालन करवाने की जिम्मेदारी आएगी इन लोगों की। ये क्या करेंगे, ये उस कानून का पालन करवाएंगे और जो कानून तोड़ेगा ये उसको उठा के लेके जाएंगे जेल में। ये मतलब ये लोग नहीं, इनका पूरा आगे का सिस्टम नीचे का, यहाँ का सेक्रेटरी, यहाँ के पुलिस प्रशासन, सब सारे मिलिट्री आर्मी, जितनी सारी इनके नीचे सब कुछ है। अब सेंट्रल सरकार यही है, तो ये लोग उसे पालन करवाएंगे। जो कानून तोड़ेगा वो जाएगा फिर हवालात भी, वो सजा भी पाएगा, जुडिशरी उसको सजा देगी। जुडिशरी कहेगी हाँ साहब तुमने इनका तुमने इन लोगों को बनाया हुआ कानून जो हमारा है तुमने उसका पालन नहीं किया है, तुम जा रहे हो जेल, खत्म बात। Now executive is responsible to the legislature for its policies and acts. ये ये इतने सारे लोग मिलके, ये जो ये लोग हैं, ये इनसे सवाल पूछेंगे कि साहब कब लाओगे कानून, या तुम तो कह रहे थे आते ही आते तुम ये ला दोगे वो ला दोगे, कब कब आएगा, कहाँ है? या ये लोग कहेंगे साहब ऐसा कानून क्यों लाए हो, क्या सोच क्या क्या करने के लिए लेके आए हो, नहीं चाहिए था ये कानून, पहले रीजन दो। तो ये सारे के सारे लोग जब इनसे क्वेश्चन पूछते हैं, इसका मतलब है कि ये लोग रिस्पॉन्सिबल हैं to the legislature. Now council of ministers headed by the P M is the real executive authority. हमें पता है जो नॉमिनल एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है वो कौन है, वो पिछली क्लास में हम देख चुके हैं वो कौन है, पिछली से पिछली में। नाउ ठीक है, ये आ गया समझ में हमको कि हाँ ऐसा होगा। अब हमें काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स क्या चाहिए, क्या करना है इनसे, क्या मिलेगा इनसे, तो समझ में आ गया कि हाँ ये बॉडी है जो डिसीजन मेकिंग बॉडी है देश में, हाईएस्ट हाईएस्ट डिसीजन बॉडी है ये। कैबिनेट मंत्री होना मतलब काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होना कि साहब आप मंत्री हो, अब आप प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के साथ तालमेल बिठा के देश के सारे फैसले लिवा सकते हो, आपके पास अथॉरिटी है हर पॉलिसी का, पॉलिसी में क्या क्या बदलाव लाना है, क्या नई पॉलिसी लेके आनी है, कोई नई स्कीम लेके आनी है, आप ही ला सकते हो, ठीक है, जब आप मंत्री बनते हो। तो अब इन सब पूरे सत्तर अस्सी लोगों का जो मुखिया होगा headed by the prime minister, हमें पता है। अब एक एक करके हमें यह देखना है, ऐसे कुछ आर्टिकल्स हैं जो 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 कॉन्स्टिट्यूशन ने जो प्रावधान दे रखे हैं इन लोगों के बारे में। क्यों देने पड़े संविधान को शुरू में ही? क्योंकि हमें यह तय करना था ये देश की अगर हाईएस्ट ऐसी बॉडी है जिसके पास एब्सोल्यूट पावर है कलेक्टिवली, तो भैया इस बॉडी पे एक रोकथाम लगाओ।
संविधान से ही इस बॉडी को लिमिट कराओ। एंड कॉन्स्टिट्यूशन क्या करता है कि सरकार पर लिमिटेशन लगाता है। अब आर्टिकल चौहत्तर, पहला आर्टिकल ये कह रहा है कि council of ministers to aid and advise the president. अब यहां पे हर जगह आपको एड एंड एडवाइस, एडवाइस ये सी आएगा यहां पे, मैं बताऊंगा ये दोनों वर्ड अलग अलग होते हैं। एक होता है एडवाइस, एक होता है एडवाइज, दोनों में फर्क है। क्या फर्क है? ये नाउन होता है, ये संज्ञा होती है, और ये होता है वर्ब, ये होता है कारक, मतलब जो एक्शन, एक्शन वाला पॉइंट। तो एडवाइस माने मैं जब किसी को कोई सलाह देता हूं तो वो सलाह को मैं बोलूंगा कि एडवाइस दी है मैंने, और मेरे सलाह देने के काम को बोला जाएगा कि हां मैंने उसको एडवाइस दी है। ऐसे फर्क है, दोनों चीज देखते हैं अभी। अब council of ministers with the prime minister as their head shall aid and advise the president, यही कहता है पहला आर्टिकल हमारा चौहत्तर। ये कह रहा है कि साहब राष्ट्रपति जी जिनके नाम पे आप कोई भी काम का आप कोई भी काम की जिम्मेदारी लेते हो, कोई भी काम का शुरुआत होती है, कोई भी काम का इंप्लीमेंटेशन होता है, तो वो राष्ट्रपति जी साइन करते हैं आखिरी उस पर। पर राष्ट्रपति जी उस पर साइन तब करते हैं जब ये मंत्री दल along with the prime minister जो उनके मुखिया हैं, ये उनको बोलें राष्ट्रपति को, ये उनको हेल्प करें, ये उनको एडवाइस दें। अच्छा ठीक है। हाउएवर प्रेसिडेंट के पास एक चीज है, he may require the C O M to reconsider such advice. अगर राष्ट्रपति को लग रहा है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने बहुत जल्दबाजी में, बहुत हेस्टी, बहुत ही ज्यादा मतलब इल फॉर्म्ड ओपिनियन के साथ मुझे कोई एडवाइस दी है और मुझे समझ में आ रहा है कि ये एडवाइस जो है ये देश में उथल पुथल मचा देगी, देश में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आ जाएगी, तो राष्ट्रपति जी कह सकते हैं आप प्लीज प्राइम मिनिस्टर अपने पूरे मंत्री दल के साथ दोबारा इस पर चर्चा कर लो। अगर आपको लग रहा हो मैं कुछ रिकमेंडेशन देना चाह रहा हूं, मुझे ऐसा लग रहा है कि ये आपको नहीं करना चाहिए, तो आप इस पर सोच लो एक बार और। प्राइम मिनिस्टर कहेंगे सर ठीक है, आपकी बात सुन ले, आपकी बात का आपकी बात का भैया सम्मान है, इसलिए हम एक बार उसकी बात सुनेंगे, लेकिन हम ये कानून आपके पास फिर लेके आने वाले हैं दो महीने बाद, तब आपको साइन करना पड़ेगा। तो यही होता है। आफ्टर रिकंसिडरेशन, जब पी एम ने और उनके मंत्री दल ने उसका रिकंसिडरेशन कर लिया, इनके इन इन्होंने इन्होंने कुछ बोला है कि साहब सुन लो हमारी पूरी, तब राष्ट्रपति उसके बाद अगर इनके पास आ गई फिर राष्ट्रपति के पास फिर ये फिर ये एडवाइस, तब तो इनको माननी ही पड़ेगी। President is bound to aid to act in accordance with this advice, फिर इनके पास ऑप्शन नहीं है। अब ये एक प्रावधान के तहत जोड़ा गया था हमारे संविधान में, फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के तहत। Now the advice tendered by ministers to president shall not be inquired into in any court. ये भी है कि राष्ट्रपति जी को जो एडवाइस दी जा रही है, उनको जो सलाह दी जा रही है, वो किसी भी कोर्ट में चैलेंज ना हो जाए। मतलब अगर ये चैलेंज हो गई तो इससे प्रॉब्लम क्या होगी? इससे प्रॉब्लम होगी पहली बात तो कॉन्फिडेंशियलिटी की, कि हम मंत्री हैं, हम सारे लोग मिलके देश चला रहे हैं, सरकार चला रहे हैं, और आपने क्या किया, आपने इस बात को बाहर कर दिया।
कि आपने हमारी एडवाइस पहले तो सुन ली, हमें बुला के घर पे बुलाया, आपने चाय वाय पिलाई, फिर आपने हमारी बात सुनी, आपने कहा ठीक है मैं इस पर विचार करता हूं, और परसों इस चीज पे कोर्ट में केस हो गया। मतलब हमारी आपकी बात लीक हो गई बाहर। हम देश की सुरक्षा की बात कर रहे हैं, देश की इंटेग्रिटी की बात कर रहे हैं, यूनिटी की बात कर रहे हैं, कोई देश में कोई बहुत अहम फैसला लेने वाले हैं, और आपने क्या किया, आपने जाके उस पर कोर्ट में केस करवा दिया। That is not possible, that can not happen. Confidentiality, intimate relation होता है, इंटीमेट ये होता है राष्ट्रपति का और उनकी प्राइम मिनिस्टर और उनके काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का। तो हमारी कॉन्फिडेंस, हमारे जो राष्ट्रपति और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के बीच में जो एक कॉन्फिडेंशियलिटी है, जो एक सीक्रेट, जो एक गोपनीयता है, वो भंग ना हो, और जो भी कोई एडवाइस वो दे रहे हैं अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी में दे रहे हैं, वो कोर्ट में चैलेंज नहीं होगी। ठीक बात हो गई। अब इसके बाद हम कह रहे हैं आपसे कि साहब देखो अगला आर्टिकल सुनो, चौहत्तर, पचहत्तर, सतहत्तर, अठहत्तर, अठासी, पांच आर्टिकल हमको पढ़ने हैं। पहला आर्टिकल ये कह रहा था कि राष्ट्रपति जी को एडवाइस दी जाएगी। अब ये लोग एडवाइस देंगे कौन, कौन है ये एडवाइस देने वाले लोग? तो इन्होंने, हम यहां पढ़ रहे हैं कि राष्ट्रपति जी अपॉइंट करते हैं एक प्राइम मिनिस्टर का, एक प्राइम मिनिस्टर का, दो तो नहीं होते, एक ही पी एम होता है हमारा। अब प्राइम मिनिस्टर जी फिर एडवाइस देते हैं राष्ट्रपति जी को कि साहब मुझे ये ये सारे मिनिस्टर चाहिए अपने यहां। फिर राष्ट्रपति जी इनका अपॉइंटमेंट करवाते हैं, पूरे शपथ दिलवा के, पूरा बिल्कुल उनसे पूछ के और पूरा उनका नाम पे सिग्नेचर करके। अगर मिनिस्टर, ये जो सारे मिनिस्टर हैं, अगर ये किसी हाउस के मेंबर नहीं हैं तो भी ये छह महीने तक मिनिस्टर बने रह सकते हैं, पर इनको किसी ना किसी हाउस की मेंबरशिप लेनी पड़ेगी, चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा। ब्रिटेन में अलग होता है, ब्रिटेन में किसी एक ही हाउस की मेंबरशिप चाहिए होती है, वो कौन सा हाउस है बताना जरूर, ठीक है। Person must become a member within six months, छह महीने के अंदर। अगर मैंने आपको बताया था कि पी एम मोदी जी चाहें और बोले कि मैं आदित्य सर को अपना लॉ मिनिस्टर बनाना चाहता हूं, पर ये ना कभी एम पी बने, ना कभी चुनाव लड़े इन्होंने, ना कुछ किया है, तो अभी मैं छह महीने तक मेंबर मिनिस्टर बना रह सकता हूं लॉ मिनिस्ट्री का, पर छह महीने के भीतर मुझे किसी ना किसी हाउस की मेंबरशिप चाहिए, चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा, ठीक है। ये एक फंडा है हमारे यहां, और ये एक सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया था नाइनटीन नाइंटी सेवन में, उसके बाद ये चीज इसको सेट कर दी गई थी कि अब इस पर कोई ज्यादा विचार ना हो, मिनिस्टर बने रह सकते हो आप छह महीने के लिए, छह महीने में अपनी कहीं ना कहीं सदस्यता अपनी पा जाओ कहीं किसी भी हाउस की, फर्क नहीं पड़ता, आइदर बाय इलेक्शन और बाय नॉमिनेशन, किसी भी तरह से, या तो चुन के आ जाओ या नामांकित होके आओ। कोई मिनिस्टर है अपना जो बिना चुने आ, ये मंत्री बने हों और नॉमिनेशन के तहत किसी हाउस के मेंबर बने हों, पता हो तो बताना। नाउ एक चीज है, जो नाइंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट आया था दो हज़ार तीन में, वाजपेयी जी की सरकार लेके आई थी, तो इन्होंने ही उस समय बोला था कि ये जितने सारे मंत्री हैं इन सबको काउंट कर लो आप, including the prime minister, P M भी इंक्लूड होंगे इसमें, इन सारे मंत्रियों को काउंट करो और इनको बोलो कि आप सबकी जितनी भी तादाद है, आप पूरी लोकसभा के पंद्रह परसेंट टोटल स्ट्रेंथ से ज्यादा नहीं हो सकते हो। कैसे? मतलब मुझे नहीं पता कि भाई मंत्री कितने होने चाहिए, पर मुझे पता है मंत्री मैक्सिमम कितने हो सकते हैं। यानी लोकसभा की स्ट्रेंथ कितनी है, five forty three into fifteen upon hundred. ये जो नंबर आएगा, ये जो भी नंबर है, इस नंबर से ज्यादा कोई भी और ज्यादा मंत्री नहीं हो सकते हैं। इसके पीछे वाजिब रीजन है, क्योंकि एक मंत्री के ऑफिस पे खर्चा बहुत होता है, मंत्री का काफिला जाता है, मंत्री की गाड़ियां जाती हैं, मंत्री के साथ अफसर अटैच होते हैं, आपके जैसे future officers joint secretary, under secretary, J S one, J S two, J S three बनते हैं। फिर इन लोगों के साथ, फिर इस मंत्री के ऑफिस के साथ बाकी सारे ऑफिसर्स भी अटैच होते हैं, तो बहुत खर्चा हो जाता है। अब ऐसे तो क्या होगा कि अगर भाई एक एक पी एम जीता, उसने कहा कि मेरे तो सारे दोस्त हैं यहाँ पे एम पी, तो मैं एक काम करता हूं तीन सौ मंत्री बना देता हूं, पाँच सौ तैंतालीस लोकसभा की सीटें हैं और इसमें से तीन सौ मंत्री हैं, वाह क्या बात है, तो मेजोरिटी में ही मंत्री हैं। नहीं तो एग्जीक्यूटिव फिर कैसे रिस्पॉन्सिबल होगा लोकसभा के लिए? इसलिए बोला गया कि एक कैप लगा दी गई है, एक सीलिंग लगा दी गई है कि इससे ऊपर नहीं जाएंगे। किससे ऊपर नहीं जाएंगे? पंद्रह परसेंट के नंबर के ऊपर नहीं जा सकते हैं। ये नंबर कितना आ रहा है टोटल होके, जितना भी आएगा उसको राउंड ऑफ कर दो और उसके ऊपर मंत्री मंत्रियों की तादाद नहीं होनी चाहिए। इसी अमेंडमेंट ने एक और बात बोली कि अगर आप डिस्क्वालीफाई हो गए on the ground of defection, आया राम गया राम, अगर आपने दल बदल लिया तो आप किसी वजह से, अगर आपने दल बदला और आप मंत्री थे तो you will also be disqualified to be appointed as a minister. Sorry, not possible. दल बदलोगे तो फिर मंत्री भी नहीं रहोगे, अगर एमपी अगर एमपी भी नहीं रहे तो मिनिस्टर तो क्या ही रहोगे। Now ministers shall hold office during the pleasure of the president. मैंने आपको pleasure of president last class में पढ़ाया था कि राष्ट्रपति का ये प्लेजर नहीं होता है, राष्ट्रपति खुश हैं आज इसलिए आप मंत्री बने हुए हो, नहीं। जब तक भाई देखो राष्ट्रपति का प्लेजर जो होता है ये यू एस का वर्ड है, ये यू एस का एक फ्रेज हुआ करता है, क्योंकि वहां पे यू एस में राष्ट्रपति जी होते हैं, वो एग्जीक्यूटिव के रियल हेड भी हैं। तो अब वहां पे क्या होता है, राष्ट्रपति जिसका चाहे अपॉइंटमेंट कर सकते हैं, उनका मन है, मुझे लग रहा है कि ये बंदे में कैपेबिलिटी है, मैं ये इसको यहां मैं इसको भेज रहा हूं रशिया में एम्बेसडर बना के, during the pleasure of of my tenure, जब तक जब तक मैं राष्ट्रपति हूं यू एस का तब तक ही मेरा और भाई जब तक मेरा मन चल रहा है तब तक ही मेरा भेजा हुआ एम्बेसडर वहां रशिया में रहेगा, जब मेरा मन करेगा मैं इसको वापस रिकॉल करूंगा, मुझे नहीं चाहिए वो। तो हमने फ्रेज वहां से सीखा कि प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति जी जब तक खुश हैं, अपना सुख अनुभव कर रहे हैं आपके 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 ड्यूटी की वजह से, तो आप काम कर सकते हो। हमने वो फ्रेज यूज किया है, पर हमने राष्ट्रपति को कोई ऐसा प्लेजर का मौका नहीं दिया है कि जब तक राष्ट्रपति चाहेंगे तभी तक तभी तक जो है भाई मिनिस्टर रहेंगे, तभी तक जो है पूरी लोकसभा चलेगी, पूरी मिनिस्टर ये भाई सारे मिनिस्ट्रीज काम करती रहेंगी, ऐसा नहीं है। ये हमारे यहाँ थ्योरेटिकल वर्ड है प्लेजर ऑफ प्रेसिडेंट इंडिया में। Now principle of collective responsibility, याद रखना हमारे लोकतंत्र का जो फंडामेंटल ब्रिक है, जो फाउंडेशन स्टोन है, वो ये है, that is principle of collective responsibility. मतलब सारे के सारे ministers shall be collectively responsible to the Lok Sabha. जो मिनिस्टर होते हैं लोकसभा में, कोई भी एम पी हो, वो इनसे सवाल पूछ सकता है, इनसे कैसा भी सवाल, और कई तरीके से सवाल पूछ सकता है। क्वेश्चन our, supplementary question, कुछ और क्वेश्चन, स्टार्ड क्वेश्चन, रिटर्न में, ओरल में आंसर, जैसे चाहे वैसे वो इनसे जवाब मांग सकते हैं यहां के लोग। This forms our bedrock of democracy. यही है principle of collective responsibility. Now these ministers, ये जो मिनिस्टर होते हैं, they own they they own joint responsibility to the Lok Sabha. मतलब अगर डिफेंस मिनिस्टर ने कोई काम किया है और लोकसभा उनसे नाराज है इस बात पे, तो इसका मतलब ये नहीं है कि लोकसभा खाली इन्हीं से नाराज है, नहीं, वो इन सबसे नाराज है। ये पूरे के पूरे जितने लोग हैं, they swim together, they sink together. ये एक फ्रेज है, ये बड़ा कॉमन है और ये आपको एग्जाम में लिखना ही पड़ेगा। They swim together together and they sink together. एक ही साथ तैरेंगे और एक ही साथ नैया से डूब भी जाएंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि लॉ मिनिस्टर बड़े अच्छे हैं आदित्य सर, बाकी सारे मिनिस्टर खराब हैं, तो बाकी सारे मिनिस्टरों को हटा दो, आदित्य सर खाली रह जाएंगे सरकार में। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। अगर प्राइम मिनिस्टर गए या कोई डिफेंस मिनिस्टर गए या कोई ऐसे या कोई ऐसे लोग गए कि भाई नो कॉन्फिडेंस मोशन आ गया है, सब के सब गए बाहर, out, over. They swim together and they sink together and they are responsible for all their acts of omission and commission. ये दो वर्ड हैं, इनके मतलब क्या होते हैं कि ऐसा कोई भी काम जो इन्होंने किया हो, ऐसा कोई काम जो इन्होंने नहीं किया हो, ऐसा कुछ। तो इसको हम और भी तरीके से लिखते हैं, actions and inactions. Actions and inactions मतलब काम करना भी और काम ना भी करना, दोनों चीजों में लोकसभा के लिए ये लोग जिम्मेदार हैं। लोकसभा इनको बुलाएगी और बोलेगी सेशन आ चुका है, मानसून सेशन आ चुका है या विंटर सेशन आने वाला है, आओ बेटा सवाल सवाल के जवाब दो, जनता ऐसे सवाल पूछना चाह रही है आपसे, आओ जरा जवाब दीजिएगा। तो ऐसे इनको बुलाया जाएगा। नाउ राष्ट्रपति जी जो होते हैं, ये ही इनको शपथ दिलवाते हैं of office and of secrecy to a minister. जैसे पी एम को दिलवाई जाती है, ऐसे ही पी एम के साथ सारे जितने मिनिस्टर्स होते हैं उनको भी राष्ट्रपति जैसे जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पे कोविंद जी जो हैं वो फाइनेंस मिनिस्टर जी को हमारे शपथ दिलवा रहे हैं कि आप पहले शपथ लो कि आप अपने ऑफिस के प्रति सच्ची निष्ठा, अभी आगे देखते हैं वो पेज, तो सच्ची निष्ठा रखोगे, ये करोगे, वो करोगे, सारी बातें। नाउ इनकी जो सैलरीज होती है, इनके जो अलाउंस होते हैं, जो इनको भत्ते मिलते हैं, they shall be determined by the parliament. ये सारे ये सारे सारे पॉइंट अभी आगे खोल के पढ़ते हैं इनको, पर एक बार जान लो ऊपर ऊपर से कि जो इनको जितना इनको सैलरी मिल रही है, जितना इनको इनका वेतन मिल रहा है, जितना इनको भत्ता मिल रहा है रहने खाने का, वो सारा का सारा पार्लियामेंट तय करेगा, not constitution. ये याद करना, कहीं ऐसा नहीं हो लिखे आई कि भाई संविधान नहीं मेंशन कर रखा है कि हाँ इनको इतना मिलेगा, तो संविधान ने ऐसा कुछ नहीं कहा है। संविधान ने कहा है पार्लियामेंट अपने विवेक के अनुसार, अपने समय के अनुसार तय कर ले किस मिनिस्टर को कितना देना चाहिए, किस रैंक पे है तो कितना मिलना चाहिए, ठीक है। Now next article is conduct of business of the government of India, कि जो सरकार जब चल रही है, डेली रोजमर्रा में काम हो रहे हैं तो कैसे हो रहे हैं, तो जितने भी जितने भी ऑल एग्जीक्यूटिव एक्शंस जितने भी होते हैं सरकार के, वो बोला जाता है कि साहब हमने ये लिए हैं राष्ट्रपति के नाम पे, राष्ट्रपति के नाम पे। All executive actions shall be expressed to be taken in the name of president, के राष्ट्रपति जी की तरफ से ऑर्डर आया है, ऑर्डर दिया है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने, पर राष्ट्रपति जी के नाम पे भेज दिया है कि उन उनसे उनसे कहलवाई हमने तो तो लेकिन बोला हम ही ने है, हम ही हैं जो चुन के आए हुए हैं, पर राष्ट्रपति जी क्योंकि हेड ऑफ स्टेट हैं, भाई हमारे फर्स्ट सिटीजन हैं, तो उनके नाम पे हम आपको हम आपको ऑर्डर देते हैं कि आज से ये होगा, ये नहीं होगा, सब कुछ होगा। नाउ इनके नाम पे ऑर्डर्स एंड अदर इंस्ट्रूमेंट्स जो जितने भी होते हैं, जो राष्ट्रपति जी के नाम पे होते हैं, ये they shall be authenticated in such manner as may be specified in rules to be made by the president. कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि जैसे सरकार ने रूल्स बनवाए हैं कि भाई एक ऑर्डर अगर आना चाहिए तो फलानी मिनिस्ट्री से पास होते हुए, पी एम ऑफिस से होता हुआ, सी सी में जाता हुआ, कैबिनेट सचिव के यहाँ जाता हुआ, फिर जाए राष्ट्रपति जी के पास, फिर राष्ट्रपति जी साइन करेंगे और वो एक पब्लिक ऑर्डर बन जाएगा। कुल मिला के वही बात है ये, ठीक है। अब ऐसा कोई ऑर्डर, इसकी वैलिडिटी जो होगी, ये कैसा इंक आ गई है, ओह ये तो गलत हो गया, नाउ इसको मिटा देते हैं, नहीं मिटेगा ये ऐसे, हाँ। तो इसकी जो वैलिडिटी होगी ऐसे किसी ऑर्डर की, अब कोई ऐसी बात हो जाए कि इसकी वैलिडिटी पे ही क्वेश्चन हो गया है कि सरकार का ऑर्डर आया है जो राष्ट्रपति जी के नाम पे, तो इसकी वैलिडिटी सही है कि नहीं, ये ऑर्डर सही है कि नहीं, जेन्युइन है कि नहीं, तो इसकी वैलिडिटी को चेक करने के लिए कहीं ऐसा नहीं हो कि कोई ये बोल दे कि साहब देखो राष्ट्रपति ने तो लिखा नहीं है, लिखा तो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ने है और राष्ट्रपति के नाम पे साइन मार लिए और भाई ये ऑर्डर देखो कैसा है, तो नहीं, ऐसा इसलिए ऐसा इस ऑर्डर को क्वेश्चन नहीं कर सकते हैं इस बात पे कि it is not an instrument made by the ये मेड बाय the president. तो यानी कि भले ही राष्ट्रपति जी उस पर विचार विमर्श नहीं किए होंगे, राष्ट्रपति जी के ऑफिस में आया, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ने भेजा हुआ था एक लेटर, फाइल आई, राष्ट्रपति जी ने देखा कि अच्छा अच्छा इस मिनिस्ट्री चाहिए, लो साइन, जाओ, डन। उन्होंने पूरा पढ़ा भी नहीं क्या है उसमें। अब वो जो साइन करके जो चला गया है, इसका मतलब राष्ट्रपति जी ने तो नहीं बनाया है वो ऑर्डर, वो बना कहीं और है। अब इस बात पे आप गुस्सा मत हो जाना कि साहब देखो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का ऑर्डर बना हुआ था और राष्ट्रपति जी ने भाई दस्तखत किया है, तो ऐसा ऑर्डर क्या ऑर्डर माना जाएगा। नहीं नहीं, राष्ट्रपति जी ने नहीं बनाया ये, नहीं, ये माना गया है कि उनके नाम पे ही लिया गया है, राष्ट्रपति जी के नाम पे ही हर ऑर्डर, हर एक्शन लिया जाता है, सारा एग्जीक्यूटिव एक्शन जितना भी है, जितना भी हमारा पूरा, जितना भी हमारा ऊपर से नीचे तक हमारा सिस्टम चल रहा है, वो राष्ट्रपति जी के नाम पे, सेंट्रल गवर्नमेंट वो राष्ट्रपति जी के नाम पे दिया जाता है कि हाँ साहब राष्ट्रपति जी के थ्रू ये ऑर्डर एक एक्चुअली रियलाइज हुआ है। Now एक और, ये भी संविधान का प्रोविजन है उसी आर्टिकल में, president shall make rules for two things, for what, for more convenient transaction of the business of the government of India. के राष्ट्रपति जी तो क्या वही इनकी सरकार बनाएगी राष्ट्रपति जी के नाम पे कि कैसे हमारा भाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का जितना बिजनेस है, डे टू डे रनिंग है, इसको बोलते हैं डे टू डे रनिंग। तो डे टू डे पूरे रोजमर्रा के काम हो रहे हैं, सब उठ रहे हैं, ऑफिस आ रहे हैं, काम खत्म हो रहे हैं, तो ये सारे जो डे टू डे फंक्शनिंग हो रही है सरकार की, ये राष्ट्रपति जी इसके लिए बनाएंगे कोई कन्वीनियंट मेथड कि साहब अब से ई फाइल आएगी, या आपसे डबल, या आपसे पेज पे डबल साइड प्रिंट हुआ करेंगे, जितने भी कुछ भी हो सकता है, क्या ऐसा कैसा भी ऑर्डर वो राष्ट्रपति जी ही ही मतलब उस पर साइन करेंगे final, for the allocation among ministers of the said business. कि हाँ साहब कौन सा मिनिस्टर ये काम संभालेगा, कौन सा मिनिस्टर ये काम पूरा करेगा, किस मिनिस्टर के पास टाइमलाइन है कि साहब दो महीने के अंदर दे देना पूरा करके, जैसा भी होगा ये सारे काम करवाएंगे। नेक्स्ट आर्टिकल आ रहा है article seventy eight, that is the duties of the prime minister. हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था कि पीएम साहब की ये जिम्मेदारी होती है कि वो राष्ट्रपति जी को कन्वे करें कि साहब मेरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स क्या और नया फैसला लेके आने वाली है। Now primary means of communication है ये, यही ब्रिज है, यही वो पुल है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और राष्ट्रपति के बीच में। पीएम पीएम बैठ के इनसे बात करते हैं, पीएम समझाते हैं साहब देखो मेरा पूरा मंत्री दल, मेरा पूरी कैबिनेट सारी ये काम करने में राजी है, ये काम करना चाह रही है। Now prime minister की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है to inform the president of all the decision made by the council of ministers कि साहब हम पूरा मंत्री दल जो regarding the administration of union affairs and legislative proposals. क्या हुआ ये मैंने पढ़ाया था लास्ट क्लास में भी कि कोई भी जो संघ के जितने काम होंगे यूनियन के, सेंटर के, उन कामों के लिए उनको भाई उन भाई यूनियन के जितने अफेयर्स हैं एडमिनिस्ट्रेशन के अराउंड, के प्रशासनिक सेवाओं के अराउंड, या कोई या कोई या कोई प्रशासनिक कार्रवाई के दौरान कोई उन्हें नया रूल बनाना है, कोई नई तब्दीली करनी है, कोई नया बदलाव लाना है, वो। दूसरे कोई नया लेजिस्लेटिव प्रपोजल कि साहब हम एक नया कानून लेके आने वाले हैं तो उस बिल के बारे में मैं आपको मेजर मेजर तीन पॉइंट बता दे रहा हूं जो इंपॉर्टेंट है। तो राष्ट्रपति जी जब ये बिल पास हो जाएगा लोकसभा राज्यसभा से तो हम आपके पास आएंगे, आप प्लीज उस पर अपना आशीर्वाद देके हम हम उस पर साइन कर देना, हम कर हम मान लेंगे उसको। Now P M has to furnish such information as the president may call for. राष्ट्रपति जी ने बोला कि मुझे ये बताओ तुम अगले हफ्ते क्या सोच रहे हो, प्लानिंग क्या क्या है तुम्हारी, लोकसभा में जाने वाले हो, क्या बोलना क्या है तुम्हें जाके, पहले मुझे बताओ एक बार, जरा जानकारी चाहिए मुझे। तो राष्ट्रपति जी फिर इनसे पूछेंगे एंड पीएम की जिम्मेदारी है कि वो इनको ही फर्निश करें ऐसी इंफॉर्मेशन। फर्निश माने उनको प्रोवाइड करें, उनको दें कि साहब देखो ये हमारी ये ये आपकी जो इंक्वायरी है वो ये रही है, इसका आंसर। Now अगर राष्ट्रपति चाहें तो if if president president requires, कि अगर राष्ट्रपति ऐसा चाहें कि मैं चाहता हूं कि आप एक बार इस बात पे विचार करो कि आपका एक मंत्री ने कोई ऐसी प्लानिंग कर रखी है पर आपके मंत्री दल ने उस पर कभी विचार नहीं किया है, तो मैं चाहता हूं कि एक बार आप अपने उस मंत्री की बात सुनो, उस मंत्री का जो कंसिडरेशन है जो मेरे पास आया है, मैं चाहता हूं पूरा मंत्री दल आपका बैठ के उस पर विचार करे। ये वो चीज है। If president requires so submit for the consideration of the council of minister any matter on which a decision has been taken by an individual minister. ठीक बात है कि मैंने आपको बताया था एग्जांपल लेके भी कि मान लो मैं हूं एनिमल हस्बेंड्री का मिनिस्टर और मैं चाहता हूं कि भाई पशु क्रूरता अधिनियम में बदलाव आए और जो पचास रुपए की पेनल्टी है किसी पशु के साथ क्रूरता करने पे वो बढ़ के हो जाए एक लाख, पांच लाख, पचास लाख। तो अब मैं अकेला मिनिस्टर हूं, अपने जो एनिमल हस्बेंड्री संभालता हूं। अब मैं चाहता हूं कि ये पूरा मंत्री दल सुने, पर यार कोई बात को, कोई मेरी बात की अहमियत नहीं हो पा रही है, तो मैं राष्ट्रपति जी को बोल सकता हूं, राष्ट्रपति जी आपके पास ये पावर है कि आप पी एम साहब को बताओ कि मेरे इस बात पे विचार कर लें, क्योंकि बहुत समय बीत गया है। तो ऐसा हो सकता है। नाउ आगे चलें तो आगे हम देखेंगे आर्टिकल अठासी में एक इंपॉर्टेंट है, rights of ministers as respect the house. ये ग्रामर सही है, ये ग्रामर खराब नहीं है, ऐसी लिखी हुई है। Now point है कि आर्टिकल चौहत्तर से लेके अठहत्तर तक तो हमने पढ़ा, फिर एक आर्टिकल अठासी में आ रहा है, ये अगले आ, ये अगले पार्ट के आ, उसमें है। तो आर्टिकल अठासी क्या कहता है? Every minister has the right to speak and take part in the proceedings of either house, any joint sitting of the houses और and any committee of the parliament of which he or she is a member. कुल मिला के क्या है कि हर मंत्री के पास ये अधिकार है कि वो सदन में जाए, अपने लोकसभा राज्यसभा जहां भी है, जहां जहां उसकी प्रोसीडिंग हो रही है वहां जाके वो बैठ ले, जॉइंट सिटिंग हो रही है दो हाउसेस की वहां जाके बैठ ले, पार्लियामेंट की किसी कमेटी का अगर वो मेंबर है तो उसमें जाके वो बैठ ले, उसकी प्रोसीडिंग देख ले, अपनी बात भी कह सकता है, पर वो वोट नहीं देगा। He shall not be entitled to vote. जब ऐसा होगा कि कोई ऐसी पार्लियामेंट्री जब कमेटी होगी तो उसको अगर वहां मेंबर की तरह बुलाया गया है जहां पे वो रिक्वायर्ड नहीं है, when ever not required, वो वोट नहीं देगा। जहां भी रूल्स ऐसा कहते हैं कि भाई when ever not required, जहां भी रूल्स ऐसा कहते हैं कि मिनिस्टर साहब भले ही इस कमेटी के मेंबर हैं पर ये इस कमेटी में बैठ के यस या नो पे वोट नहीं देंगे, तो वो वोट नहीं दे सकते। अगर वो वोट अगर वोट दे सकने वाली कमेटी में होंगे तो वोट दे सकेंगे, अदरवाइज इसी आर्टिकल की वजह से ऐसा नहीं होगा कि जाके वोट दे आए, लो खुद ही खुद जीत आए, नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं। अब इसके बाद आगे चलो, हम कहते हैं कि हमें यह जानना है कि जो मिनिस्टर जो एडवाइस दे रहे हैं राष्ट्रपति जी को, उसका क्या नेचर है, क्या उसकी क्या उसका बिहेवियर है, क्या उसका एक्चुअल चीजें हैं। तो सेम सेम लाइन आर्टिकल चौहत्तर की, there shall be council of ministers with the P M at the head to aid and advise the president who shall in accord in the exercise of his functions act in accordance with such advice. ठीक बात है। अब ये वाला जो पोर्शन है जो मैंने यहां लिखा है, act in accordance with such advice, ये ऐड हुआ था फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट के तहत।
फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट, इसको हम बोलते हैं मिनी कॉन्स्टिट्यूशन। कब आया था ये, तो किसकी सरकार में आया था ये? नाउ फिर अब बोला गया प्रेसिडेंट बोल सकते हैं कि साहब आप एक बार अपने जो आपने जो मुझे एडवाइस दी है इसको दोबारा सुन लो यार। फिर फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट, जो सरकार दूसरी आई थी इस सरकार के बाद, उस सरकार ने बोला कि हम एक दोबारा अमेंडमेंट लेके आ रहे हैं, जितना फोर्टी सेकंड में जितना कुछ बवाल हुआ है मैं उसको शांत करते हैं। फोर्टी फोर्थ में बोला गया कि ये जो बाउंडेशन लगी हुई है इनके ऊपर, ये बाउंडेशन जारी रहेगी, पर राष्ट्रपति जी की एक बार सुन ली जाए कि राष्ट्रपति जी कहना क्या चाह रहे हैं। राष्ट्रपति जी ने कहा अच्छा एक बार एक बार हम एक बार पी एम मंत्री दल पूरा बैठ के इस पर विचार कर ले तो ठीक है कर लेते हैं, पर अगर हमने दोबारा एडवाइस दे दी राष्ट्रपति जी को, then the advice is binding after reconsideration. ये बोला गया फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में। आई बात समझ में? फोर्टी सेकंड में बोल दिया गया कि नहीं नहीं एडवाइस जो है बाइंडिंग है, खत्म बात। फोर्टी फोर्थ में बोला गया कि नहीं नहीं एक बार थोड़ा सुन लेना, राष्ट्रपति जी हैं, बड़े बहुत बड़े आदमी हैं यार, तो इनकी बात सुनी जाएगी, फिर अगर ये उसकी बात सुनने के बाद भी हमने एडवाइस दी तो इनको माननी पड़ेगी वो बात। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के तहत ये जो एडवाइस होगी टेंडर्ड बाय एनी मिनिस्टर और मिनिस्टर्स और P M, they this advice can not be inquired into in any court. साफ बात, वही ये अपनी कॉन्फिडेंशियलिटी की बात, अपनी गोपनीयता की बात, ऐसा नहीं हो कि बात ही बाहर निकल गई, लो क्या ही एडवाइस दे रहे हैं, बात तो पब्लिक हो जा रही है तो पब्लिक को ही दे देते हैं एडवाइस, आपको क्यों दे रहे हैं, ऐसा कुछ। नाउ हम आगे चलेंगे, हम ये देखेंगे कि एक केस हुआ था U N R Rao versus Indira Gandhi nineteen seventy one. अब इस केस में चर्चा ये बात पे हो रही थी कि क्या ये जरूरी है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का होना, आर्टिकल सेवेंटी फोर वन, जब लोकसभा नहीं रही, जब लोकसभा खत्म हो चुकी है, लोकसभा जाने वाली है, लोकसभा डिसॉल्व भंग कर दी गई है, तो क्या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का होना जरूरी है? सुप्रीम कोर्ट ने कहा यस एब्सोल्युटली। क्यों? क्योंकि हमें याद है अंग्रेजों का समय, हमें याद है पुराना अपना पुराना अपना मेडिवल हिस्ट्री, तो हमने वहां देखा है कि जब आर्बिट्रेरी मैनर में एक्सरसाइज होती है पावर तो कितनी खराब चीज होती है वो। हम बोल रहे हैं कि even after the dissolution of the Lok Sabha, Council of Ministers does not cease to hold office. इनका ऑफिस खत्म नहीं होगा ऐसे, भले ही लोकसभा भंग हो गई हो, इनका ऑफिस भंग इसलिए नहीं होगा क्योंकि any exercise of the executive power without the aid and advice will be unconstitutional. कि अब जब भंग हो चुकी है लोकसभा, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर रहे नहीं, उसके बाद अगर राष्ट्रपति जी के पास कोई एडवाइस देने के लिए है नहीं, राष्ट्रपति ने कहा अरे अब तो कोई है ही नहीं काउंसिल में, कोई मिनिस्टर नहीं, कोई एड नहीं, कोई एडवाइस नहीं, कोई अकॉर्डेंस विद the advice नहीं, कुछ नहीं, तो अब तो मैं ही हूं जो हूं। नहीं, ऐसा ना हो जाए, कभी ये सिचुएशन ना हो जाए, वैक्यूम ना आ जाए। इसीलिए इंटरिम सरकार भी होती है, इसीलिए काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स लगे रहते हैं जब तक अगली सरकार नहीं आ जाती है। नाउ क्योंकि अगर ऐसा हो गया कि एक्सरसाइज हो गई executive power without the aid and advice of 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 any minister, of any of any mantri dal, then that is unconstitutional and that is a violation of Article seventy-four. seventy-four तो मैंडेटरी है, सेवेंटी फोर तो होना ही पड़ेगा। There shall be a council of ministers, shall बात हो रही है, मे माइट की बात नहीं होगी, होगा ही होगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। फिर नाइनटीन सेवेंटी फोर में एक और Shamsher Singh versus versus state of Punjab, Punjab लिख दे रहा हूं खाली, है ना, पंजाब समझ जाना। तो पंजाब से शमशेर सिंह जी का केस चला। यहां बात हुई कि संविधान ने तो बोला हुआ है कि there shall कि भाई कि भाई प्रेसिडेंट का सेटिस्फैक्शन जरूरी है, जैसे इमरजेंसी लगानी हो तो हम बोलते हैं कि भाई राष्ट्रपति जी का सेटिस्फैक्शन जरूरी है। If the president is satisfied कि कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का ब्रेकडाउन हो गया है या कोई और ऐसी आपदा आ गई है, राष्ट्रपति is satisfied, तो इसका मतलब ये नहीं है कि राष्ट्रपति जी का personal satisfaction, no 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 no, it is the satisfaction of the council of ministers. पूरे मंत्री दल, उनका कैबिनेट, उनका जो है वो सेटिस्फाई हो चुका है कि हाँ साहब देश में आपदा की स्थिति है, कि हाँ साहब देश में बड़ी भारी, देश में जंग होने वाली है और देश अभी परेशान हो रहा है, देश के बड़े लंबे चौड़े भी लड़ाई लड़नी है आगे। तब ऐसे केस में हम ये नहीं कह रहे हैं कि राष्ट्रपति, क्योंकि संविधान की लैंग्वेज में तो लिखा हुआ है कि constitution requires satisfaction of president, नहीं, इसका मतलब है कि satisfaction is not the personal satisfaction of of president but of the of the but of the council of ministers, it is the satisfaction of C O M. अगर मंत्री जी सारे पी एम के साथ ये राजी हो गए कि हाँ साहब देश में आपदा की स्थिति है, इमरजेंसी लगाई जाएगी, तब उसके बाद ऑप्शन नहीं बचा। अब वो अब तो इमरजेंसी लगेगी, राष्ट्रपति जी को साइन करना पड़ेगा। राष्ट्रपति सेटिस्फाई हो ना हो, परेशान रहे, हमसे मतलब नहीं है, पूरा मंत्री दल सेटिस्फाइड है, बस ये हो गई बात। फिर आगे चलो, अब मिनिस्टर बनेंगे कैसे, कौन बना रहा है मिनिस्टर? तो हमें पता है राष्ट्रपति जी अपॉइंट्स the prime minister और राष्ट्रपति जी appoints the other ministers on the advice of prime minister. के पी एम साहब कह रहे हैं साहब फलाने व्यक्ति को लॉ मिनिस्ट्री दो, फलाने व्यक्ति को होम मिनिस्ट्री दो, तब जाके बनेंगे। अब same article, members of parliament from both houses are appointed as ministers. Lok Sabha Rajya Sabha कहीं से भी आ सकता है। मेरा जो मंत्री दल होगा, मैं चाहता हूं कि राज्यसभा में ऐसे इंपॉर्टेंट लोग हैं जो बहुत ज्यादा साइंस की बात जानते हैं, जो बहुत ज्यादा आर्ट्स, लिटरेचर, बिल्कुल कॉमर्स, सब बातें जानते हैं। मैं चाहता हूं कि वो पर्सन मेरा वो पर्सन मेरी मिनिस्ट्री में रहे, मैं बनवा लूंगा उसको, क्योंकि मैंने क्योंकि भाई मैं पी एम हूं, मेरे पास मेजोरिटी है, एब्सोल्यूट मेजोरिटी है। मैंने जाके बोल दिया राष्ट्रपति जी को कि साहब फलाना व्यक्ति है वो मेंबर है राज्यसभा का, फलाना व्यक्ति है वो मेंबर है लोकसभा का, बनाओ उनको, इनको मंत्री। राष्ट्रपति जी कहेंगे अच्छा ठीक है, आपकी मर्जी है, देख लो आप, ठीक है। तो अगर मिनिस्टर मेंबर नहीं है किसी भी हाउस का, तो छह महीने के भीतर वो चाहे इलेक्शन से चाहे नॉमिनेशन से बन जाए अपना minister, sorry member of parliament. अब यहां पे क्या होगा, जैसे हम देखते हैं जब जयशंकर जी हमारे विदेश मंत्री चुने गए, बनाए गए, तो हमने देखा कि वो मेंबर हैं राज्यसभा के, साफ बात है। अब ये मेंबर हैं, इसके लिए इस वजह से ये लोकसभा में जाके कुछ बात अपनी रख सकते हैं, ये लोकसभा में जाके वहां की प्रोसीडिंग्स का हिस्सा बन सकते हैं। ये लोक ये ये है राज्यसभा लाल फर्श, ये है लोकसभा हरा फर्श। तो अब ये यहां पे जाके यहां पे जाके अपनी बात कर लें, अपने बात बताएं आए, जो भी कहना हो कह दें, पर ये यहां लोकसभा में जाके वोट नहीं देंगे, सॉरी not possible. क्यों? क्योंकि ये मेंबर नहीं है यहां के, ये मेंबर यहीं के हैं राज्यसभा के, चाहे तो यहीं वोट दे लें अपना अगर दे पा रहे हो तो, पर जिस जिस हाउस के मेंबर आप नहीं हो वहां का वोट कैसे दे लोगे? पहले मेंबर तो बनो वहां के, मेंबर ही नहीं हो आप तो क्यों वोट दोगे? जाके आप अपनी बात कह लो, आप मंत्री हो ठीक है, आपकी बात सुनेंगे हम।
Now ministers की वही ओथ जो हमने पहले पढ़ी थी पी एम के लिए, ओथ सेम है, oath of office and oath of secrecy, दोनों अलग अलग हैं कि एक तो कार्य के प्रति और एक कार्य की गोपनीयता के प्रति, दोनों चीजें हैं। मेरा कार्य क्या है कि मेरा कार्य है कि मैं संविधान के प्रति सच्ची निष्ठा, सच्ची श्रद्धा, सब कुछ रखूंगा, पूरी वफादारी मेरी होगी। And I will uphold the sovereignty and integrity of India, देश की संप्रभुता, देश की अखंडता, आंच नहीं आने दूंगा। To faithfully and conscientiously discharge the duties of my office, कि साहब मेरा ऑफिस है, मैं पूरी चेतना के साथ, पूरी श्रद्धा के साथ, पूरे होशो हवास में अपनी ड्यूटी निभाऊंगा। ऐसा नहीं कि आ रहा हूं दोपहर में एक बजे ऑफिस में, नहीं, जो टाइम है टाइम से आऊंगा और टाइम से जाऊंगा और सारे लोगों के प्रति समान तरीके से बिहेव करूंगा, अच्छा करूंगा उनके प्रति। To do right to all manner of people in accordance with the constitution and the law without fear or ill will or favour or affection. तो कोई भी वजह हो, किसी का भी कोई काम, कोई मुझे मेरा बहुत प्यारा हो, जो भी हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता है। मैं मुझे ऑफिस मिला है, एक पब्लिक ऑफिस मिला हुआ है, मेरे पास जिम्मेदारी है देश के प्रति, मैं वही निभाऊंगा। देश के प्रति सच्ची निष्ठा, सच्ची श्रद्धा मुझे रखनी है। साथ ही अब ये जो मैं काम कर रहा हूं, इस काम के लिए कुछ सीक्रेसी की ओथ भी मुझे लेनी पड़ेगी। मैं शपथ लेता हूं ईश्वर को साक्षी मान के कि भैया मैं अपनी ऐसी कोई बात जो मेरे ऑफिस की है, जिसकी वजह से कोई मेरे देश की अखंडता पे कोई आंच आ जाए, कोई सिक्योरिटी पे आंच आ जाए, वो बात मैं किसी और से डिस्कस नहीं करूंगा। I will not reveal to any person or persons, कुछ कुछ भी हो सकते हैं, any matter that is brought under my consideration as a union minister except as may be required for the due discharge of my duties as such minister. कि जहां मुझे बतानी पड़े वहां तो मैं बताऊंगा, चाहे मेरा सेक्रेटरी हो, चाहे मेरा कोई सीनियर हो, चाहे मेरा कोई कॉलीग हो, जिसको मुझे बात बता के मेरा वो काम हो रहा हो, या वो का वो बात बता के मेरा मिनिस्ट्री का ऑफिस का बिजनेस रन हो रहा हो, तब तो ठीक है, पर अदरवाइज मैं किसी को रिवील नहीं करूंगा अपना कोई भी ऐसी बात, कोई ऐसा मैटर जो मेरे सामने आया है, मेरे कंसिडरेशन के लिए आया है, मैं वो बात नहीं कह सकता किसी से। ये मेरी सीक्रेसी की होता है। नाउ हमने देखा कि एक बार क्या हुआ था, देवीलाल जी जब वी पी सिंह जी की सरकार में डेप्यूटी पी एम चुने गए थे तो इन्होंने शपथ ली। अब इनकी शपथ को ही चैलेंज कर गए सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में ले गए इनकी चैलेंज को कि साहब डेप्यूटी पी एम की डेप्यूटी पी एम की कहां बात हुई है, यूनियन मिनिस्टर की बात होती है, पी एम की बात होती है, डेप्यूटी पी एम बना लिया आप, कब, क्यों, कैसे? तो ये कोर्ट, ये भाई ये ये चला गया फैसला कोर्ट में। कोर्ट ने कहा देखो ऐसा है, इनकी ओथ सही है, इनकी शपथ सही है, चाहे आप आप ये देख रहे हो कि संविधान में नहीं लिखा है डेप्यूटी पी एम, पर डेप्यूटी पी एम एक पॉलिटिकल भाई एक एक पॉलिटिकल चेयर है ना, तो जहां तक if oath is substantially correct, substantially, अगर ओथ का जो टेक्स्ट है वो सही है, ओथ is, ये ऐसे लिख रहा हूं मैं, ओथ माने शपथ, ओथ is substantially correct, तो सुप्रीम कोर्ट कहती है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
सही है तो सही है। Supreme Court stated that describing a person as deputy P M is descriptive only, ये सिर्फ उनका डिस्क्रिप्शन है, ये सिर्फ उनकी डेफिनेशन है, and such description does not confer on him any powers of prime minister. P M नहीं हो रहा है वो दूसरा, वो पीएम नहीं है, वो डेप्यूटी पीएम है। प्राइम मिनिस्टर ने अपने लिए एक बनाया है दायां हाथ। अब अगर उसने ओथ ली है और वो ओथ का जो मैटर है, जो टेक्स्ट है वो ठीक है, तो फिर वो ओथ सही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। And it does not vitiate, does not not vitiate, vitiate ये बोला गया, विशिएट हिम। इनकी ओथ ठीक है, ये डन है, ये ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इनके साथ। नाउ इनकी जो सैलरी होती है, सैलरी हमको याद है, आपको याद है लास्ट क्लास में पीएम के लिए पढ़े थे हम कि पार्लियामेंट ही डिसाइड करेगा टाइम टू टाइम के साहब इनकी सैलरी कितनी होगी, क्या होगी, कब मिलेगी, कौन से तारीख को मिलेगी। And he gets the salary and allowance that are payable to a member of parliament plus other allowance. Other, आपको याद है मैंने एक अलाउंस का जिक्र किया था आपसे जो गेस्ट के लिए होता है, फॉर फॉर एंटरटेनिंग गेस्ट्स। तो जब वो गेस्ट आते हैं तो वो भत्ता इनको मिलता है ताकि ये एक पार्टी थ्रो कर सकें उनके सम्मान में जो गेस्ट आए हैं। उसका एस से नाम होता है, मुझे बताना जरूर। फिर इसके अलावा इनको मिलता है जैसे फ्री मेडिकल या इनको फ्री अकोमोडेशन, अकोमोडेशन हो गया। इसके बाद आ गया इनका ट्रैवल एक्सपेंसेस, मेडिकल एक्सपेंसेस, बहुत सारे होते हैं, तो वो सारे इनको मिलते हैं इनकी रैंक के हिसाब से कि ये कितनी रैंक पे प्राइम मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं, इंचार्ज भाई इंडिपेंडेंट चार्ज हैं, डेप्यूटी मिनिस्टर हैं, जो भी हैं, तो उनके हिसाब से इनको मिलेगी जो पार्लियामेंट के एक एक्ट के तहत पास होगी। पार्लियामेंट का एक एक्ट आता है, salaries and allowance of ministers act, तो आगे देखेंगे वो। अभी देखो रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ मिनिस्टर्स, कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी? एक तो होती कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक होगी इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, फिर एक आएगी लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी। एक एक करके देखेंगे। कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या कहती है कि minister shall be collectively responsible to the Lok Sabha. Same बात कई बार पढ़ चुके हैं, कई बार सुन चुके हैं हम कि साहब मिनिस्टर जो होंगे ये सारे के सारे इस लोकसभा के लिए जिम्मेदार होंगे, इस लोकसभा के प्रति जिम्मेदार होंगे। Now they own joint responsibility to the Lok Sabha for all their acts of omission and commission, actions and inactions. चाहे का सॉरी चाहे काम किया हो चाहे नहीं किया हो, दोनों केस में इनके ऊपर आंच आएगी। लोकसभा इनसे सवाल पूछेगी कि साहब सेशन आने वाला है, तैयार हो जाना क्वेश्चंस के लिए, पूछेंगे आपसे वहीं पे ही। और ये ब्रॉडकास्ट होगा संसद टीवी पे, पूरी जनता सुनेगी आपसे। अगर नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अगेंस्ट, तो आपको याद होगा वाजपेयी जी की सरकार चली गई थी, तेरह दिन की सरकार थी, तेरह दिन में बनी, तेरह दिन में चली गई। तो कौन सा ईयर था ये जब इनकी सरकार गई थी पहली वाली, फिर ये चली गई। अब जब ये सरकार गई तो इनके सारे मिनिस्टर्स को रिजाइन करना पड़ा एक साथ। जैसे राम जेठमलानी जी, ये उस समय एक राज्यसभा के मेंबर थे, ये लॉ मिनिस्टर थे लेकिन राज्यसभा से, तो भले ही लोकसभा में इनकी सरकार चली गई, इनका इनका नो कॉन्फिडेंस मोशन पारित हो गया, इनको कॉन्फिडेंस नहीं मिल पाया हाउस का, इनकी सरकार गिर गई। इसका मतलब जो राज्यसभा का जो मिनिस्टर था वो उसको भी त्यागना पड़ेगा अपना जो जो इनका जो मंत्री पद है, ठीक है। अब ये सारे के सारे all ministers have to resign including those from the Rajya Sabha, हटना पड़ेगा, हो गया काम, ओवर, डन। अब जाना पड़ेगा, दोबारा चुन के आओ तब मानेंगे, उससे पहले नहीं मानेंगे। काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ये राष्ट्रपति को एडवाइस कर सकते हैं कि साहब एक काम करो, आप ना हमारी लोकसभा भंग कर दो। राष्ट्रपति कहेंगे अरे क्यों, अच्छी खासी चल रही है ना। तो ये बोलेंगे कि नहीं नहीं नहीं, ऐसा है, ये जो हाउस आया है लोकसभा, ये जो आई है, ये पूरी तौर से जनता को रिप्रेजेंट नहीं कर रही है। राष्ट्रपति कहेंगे क्या बकवास कर रहे हो आप लोग, क्या है ये, क्यों हो रहा है सब। फिर राष्ट्रपति जी बोलेंगे मैं सुन लूंगा आपकी बात, मैं आप अगर कहोगे तो मैं राष्ट्रपति मैं भंग कर दूंगा लोकसभा, पर पहले मुझे आप अपनी मेजोरिटी जरा प्रूव करके दिखाना। तो ये बोलेंगे अच्छा ऐसी बात है, कर देंगे, ठीक है। अगर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स अपनी मेजोरिटी प्रूव नहीं कर पाए तो राष्ट्रपति जी इनकी बात नहीं सुनेंगे। फिर राष्ट्रपति कहेंगे तुम मेजोर तुम मेजोरिटी में ही नहीं हो, तुम क्यों लोकसभा भंग कराना चाहते हो, तुम तो पहले हो ही नहीं, अभी तो तुम तो कुछ भी नहीं हो। कुल मिला के क्या कहना क्या कहना चाह रहा हूं मैं कि council of ministers can advise the president to dissolve the Lok Sabha, dissolve the Lok Sabha on the ground that the house does not represent the views of the electorate faithfully. Electorate माने जनता जो वोट देती है, उस जनता के व्यूज को ये लोकसभा जो आई है साढ़े पांच सौ लोग, ये प्रॉपर तरीके से उस व्यूज को रिफ्लेक्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो हम कहना चाह रहे हैं कि ये लोकसभा है ये पूरी तौर से रिप्रेजेंटेटिव बॉडी नहीं है और इस बॉडी को आप भंग कर दो सर। राष्ट्रपति कहेंगे अरे कहां भैया, क्यों, लोकसभा है, लोग चुन के भेजे गए हैं, लोगों ने चुना है इनको। तो बोलेंगे नहीं नहीं ये सही लोग नहीं है, हम बता रहे हैं आपको। तो बोलेंगे अच्छा एक काम करो, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि आपके पास मेजोरिटी नहीं है लोकसभा में, इसीलिए आप इतना इतनी इसीलिए आप इतनी लोकसभा भंग कराने की बात कर रहे हो। आप पहले एक काम करना, जरा परसों जाना या एक दो एक महीने बाद जाना और जरा मुझे लोकसभा में एक टेस्ट देके दिखाना इनकी मेजोरिटी। तो मेजोरिटी नहीं आएगी तो president will not oblige the council of ministers, president फिर इनको ऑब्लाइज नहीं करेंगे, सॉरी आपके पास मेजोरिटी नहीं है तो आप ऐसी बातें क्यों कर रहे हो। फिर मैं दूसरे किसी पर्सन को उठा के पी एम बनाऊंगा, उनसे पूछूंगा क्या आपके पास मेजोरिटी है, प्रूफ करके दिखा दो यार, आप बना दो सरकार, इन पे तो नहीं दिख रही है। ऐसा हो ऐसा हो सकता है। Now duty of every minister to stand by cabinet decisions and support them both within and outside the parliament. जब आप देखते हो इतने सारे मंत्रियों के बयान आते हैं तो ये मंत्री क्या करते हैं, ये मंत्री अपने कैबिनेट को, अपने काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को, अपनी सरकार को पूरा डिफेंड करते हैं। अरे हमारी सरकार काम कर, कई सारे मीडिया में इंटरव्यू में क्या होता है कि आप देखते हो प्राइम टाइम में कई सारे आ, कोई मिनिस्टर को बुलाता है, कोई डिबेट होती है, खूब होती है, तो उसमें क्या होता है मिनिस्टर जो होते हैं, अब ये जाके ये थोड़ी कहेंगे कि नहीं नहीं मेरी सरकार, मेरी जो सरकार है जिसका मैं हिस्सा हूं वो बहुत खराब है, नहीं कह सकते वो, सॉरी, वो सरकार का हिस्सा है, तो जाहिर बात है कि उनको सरकार को सपोर्ट करना पड़ेगा। अगर नहीं किया, अगर नहीं किया, किसी मिनिस्टर ने ऐसा बोला कि भाई मैं डिसएग्री करता हूं फ्रॉम the cabinet का डिसीजन, जो भी कैबिनेट का डिसीजन है, and I am not prepare to defend it, no sorry, then P M बोलेंगे बाय, हम हमको नहीं चाहिए, आप जाओ यहां से, ऐसा हो जाएगा। ठीक है, मिनिस्टर जो भी हो, मिनिस्टर्स किसी भी मिनिस्ट्री का वो इंचार्ज हो, उसको पूरी कैबिनेट के डिसीजन का सम्मान करना पड़ेगा, अग्री करना पड़ेगा, and he should be prepared to defend it. अगर नहीं तो भैया फिर एक ही आंसर है उसका, बाय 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 ओवर। तो ये होगा। नाउ जैसे एग्जांपल हमको याद है, अंबेडकर जी ने रेजिग्नेशन दे दिया था क्योंकि वो सहमत नहीं थे नाइनटीन फिफ्टी थ्री के हिंदू कोड बिल से, he was not happy. Ambedkar ji ने बोला ये लो मेरा इस्तीफा, मैं तुम्हारी मैं तुम्हारी कैबिनेट का हिस्सा नहीं हूं, इस आजाद भारत का हिस्सा, इस आजाद भारत की ऐसी सरकार का मुझे हिस्सा नहीं होना था, बाय, छोड़ के चले गए। नेहरू जी की सरकार थी, इन्होंने बोला मुझे नहीं रहना आपके साथ, सॉरी। ये उस समय कौन से ये उस समय कौन सी मिनिस्ट्री ये उस समय कौन सी मिनिस्ट्री देख रहे थे आपको पता है? जब पहली लोकसभा आई थी और पहली लोकसभा में ही इन्होंने एक दो साल ही काम किया है, उसके बाद ही चले गए छोड़ के। तो ये कौन थे हमारे उस समय पहले मिनिस्टर, जो इन्होंने कौन सी मिनिस्ट्री संभाली थी, जरा वो बताना मुझे। इसके बाद मैं कुछ और बात करना चाह रहा था आपसे। इनका नाम है सर चिंतमन द्वारकानाथ देशमुख। ये आपके आदर्श होने चाहिए। ये एक पर्सन थे और मैं आपको इनके बारे में थोड़ा सा शॉर्ट में बताऊंगा। सर चिंतमन द्वारकानाथ देशमुख जी, सर नाम है इनके आगे, ये companion of the of the of the Indian Empire, इनको सी आई ई इनको टाइटल मिला हुआ है। ये नाइटहुड इनको मिला हुआ है, नाइट, ये नाइट भी हैं। तो अंग्रेज हुकूमत ने इनको सम्मान दिया था, इनको बहुत अच्छा इनको। तो अब इनके बारे में थोड़ा सुनो पहले। ये बहुत टॉपर आदमी, एकदम फर्स्ट क्लास स्टूडेंट, कैम्ब्रिज गए। कैम्ब्रिज में नाइनटीन सेवनटीन में इन्होंने जीसस कॉलेज कैम्ब्रिज से पढ़ाई पूरी करी, बॉटनी में और नेचुरल साइंसेज इन ट्राइपोस करके इन्होंने पूरी पढ़ाई पूरी करी। नाइनटीन एटीन में इन्होंने इंपीरियल सिविल सर्विस का एग्जाम लिखा, Indian civil services I C S, और पहली बार लिखा I C S and he topped. ये टॉप कर गए पहली बार लिख के। And I am telling you, उस समय आई सी एस एग्जाम में एक ऐसी लैंग्वेज होती थी जो इंडिया के काम की नहीं है, ग्रीक लैंग्वेज। अब ग्रीक लैंग्वेज रखी इसलिए गई थी ताकि इंडियंस को दूर रखा जाए ऐसी आई सी एस सर्विसेज से।
लेकिन इन्होंने लंदन पढ़ाई करी, लंदन में वहीं पढ़ के वहीं के वहीं इन्होंने एग्जाम दे लिया लंदन में ही और जीत गए, टॉप मार दिया इन्होंने एग्जाम में। तो सर सी डी देशमुख जी फिर वापस, अच्छा फिर उन्नीस सौ बीस में इंडिया आए। इंडिया में आके उन्नीस सौ बीस में आके इन्होंने सरकार के साथ काम किया है और ये डेप्यूटी कमिश्नर रहे हैं सेंट्रल प्रोविंसेस, बेरार के, कई जगहों के। उसके बाद ये अंडर सेक्रेटरी रहे सरकार के, ये सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में सेक्रेटरी बने थे, सेक्रेटरी जनरल के। और उसके बाद ये नाइनटीन फोर्टी थ्री में आर बी आई के पहले इंडियन गवर्नर थे। उसके बाद इन्होंने इंडियन इंटरनेशनल सेंटर की स्थापना भी करी। इन्होंने भी अपनी सरकार से रिजाइन किया था on the policy of reorganisation of states, इन्होंने भी रिजाइन कर दिया था, हम भी नहीं आपके साथ ऐसी, ये आप क्या कर रहे हो, बॉम्बे के आप दो टुकड़े कर रहे हो भाई, महाराष्ट्र और गुजरात, और बॉम्बे शहर को आप यू टी बना रहे हो, मैं इसमें एग्री नहीं हूं। ये पहले प्लानिंग कमीशन के हिस्सा थे। तो आप इनके बारे में प्लीज थोड़ा पढ़ना और मुझे बताना इनके बारे में आपको क्या क्या फैक्ट्स मिले। ये आदर्श आदर्श सिविल सर्वेंट, एकदम परफेक्ट। और इनकी वाइफ का नाम, फिर इनकी जो फिर इनकी जो वाइफ थी वो बहुत बड़ी फ्रीडम फाइटर थी, संविधान सभा की मेंबर भी थी, मुझे उनका नाम बताना, ठीक है। आपको याद होंगे आरिफ मोहम्मद जी। तो आरिफ मोहम्मद जी ने आ, हाल ने हाल ही में मतलब रेजिग्नेशन दिया था और नाइनटीन एटी सिक्स में भी दिया था इन्होंने। तो आरिफ मोहम्मद जी ने अपनी राजीव गांधी सरकार से ही इस्तीफा दे दिया था क्योंकि ये उस पक्ष में नहीं थे। शाहबानो केस के बाद जो प्रोटेक्शन ऑफ जो प्रोटेक्शन ऑफ मुस्लिम वुमेन जो एक्ट आया था, उस एक्ट में जितना सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को पलटा गया था, तो इन्होंने कहा था कि मैं इसका मैं इसका इससे एग्री नहीं करता हूं, मैं जा रहा हूं छोड़ के। अब पहले इसके पहले कि ये जाके सरकार की बदनामी करें पब्लिक में जाके, इनको रिजाइन करना पड़ेगा, इनको बोलना पड़ेगा मैं तुम्हारी सरकार का हिस्सा हुई नहीं। अंबेडकर जी हुए, सी डी देशमुख जी हुए या आरिफ मोहम्मद जी हुए, ये लोग ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी सरकार की वादा खिलाफी भी करी, अपनी सरकार के खिलाफ ये खड़े भी हुए और पूरे बात ओपनली कह भी पाए, ठीक है। अब इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी पढ़ेंगे। अभी हमने पढ़ी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी। इंडिविजुअल क्या होती है कि मिनिस्टर्स जो होते हैं ये अपने ऑफिस में रहते हैं, ये रहते हैं during the pleasure of the president, which is not the pleasure of president of course, it's practically the pleasure of P M. जब तक पी एम है तब तक तब तब तक उनकी चलेगी। Now he could be removed even at a time when C O M enjoy the confidence of the Lok Sabha. कि साहब काउंसिल मिनिस्टर के पास तो, सरकार के पास तो पूरी मेजोरिटी है, कॉन्फिडेंस है लोकसभा का, लेकिन फलाना मिनिस्टर मुझे नहीं पसंद आता, मैं मुझे उसको दो महीने के बाद मुझे नहीं चाहिए मेरी भाई मेरी मिनिस्ट्री में, हट जाएगा वो, साफ बात है। President can remove a minister only on the advice of the prime minister, साफ बात है। पी एम ने कह दिया कि not good, not the best fit, हटाओ उसे। राष्ट्रपति कहेंगे ठीक है आपने लगवाया था, आप ही हटवा आप ही हटवा रहे हो, मेरी कोई दिक्कत नहीं, मुझे साइन कर दिया, आउट, बिहार हो गए, बाहर हो गए। ये अंबेडकर जी ने बोला था कि कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी ही है जो हमारे लोकतंत्र का आधारशिला है। Collective responsibility can be achieved only through the instrument instrumentality of the P M.
जब हम एक्चुअल कंसेप्चुअलाइजेशन करते हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का, हम प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को इतना इंस्ट्रूमेंटल बना देते हैं, इतना पिवटल बना देते हैं। पिवटल माने आ, जैसे ये पिवट होता है, ये एक ऐसे मैंने ये बनाया है, तो यहां पे ये जो बना है ये पिवट है, फलक्रम है, ये इंस्ट्रूमेंटल है इस पूरे सी सौ को संभालने के लिए। तो हम ये बोल रहे हैं कि ये है पी एम। जब तक जब तक हमारा इंस्ट्रूमेंटल है, हमारा फलक्रम, हमारा पिवट, तब तक तो कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़िया चलेगी। अगर ये पिवट खराब हो गया तो फिर हमारी सब सब बिगड़ जाएगा, हमारा जितना ही सीसो हमारा झूला बना हुआ है ये सब बिगड़ जाएगा। Now therefore unless and until we create that office and endow that office with statutory authority to nominate and dismiss ministers, there can be no collective responsibility. ये अंबेडकर जी का कोट है। ये कोट आपको फॉलो करना है, ये कोट आपको कोट भी करना है जहां आपको आपसे पूछा जाए। नाउ एक और चीज कि इनकी कोई लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है मिनिस्टर्स की। ये क्या चीज है सर? ऐसा होता है ब्रिटेन में एवरी ऑर्डर, जो ब्रिटेन में जो राजा होते हैं, मोनार्क हैं, ये किंग चार्ल्स बैठे हैं यहाँ पे, इनके बगल में हमारा कोहिनूर हीरा भी रखा हुआ है। तो जो भी ये ऑर्डर होता है राष्ट्र इन, भाई इनका राजा का, of any of any public act, it is countersigned by a minister. क्या कह रहा हूं मैं? मैं ये कह रहा हूं कि राजा कोई भी काम करे, चाहे वो जहाज उड़ाए, पर वो जहाज उड़ाने के लिए अगर पब्लिक एक्ट वो कोई कर रहा है, वो जाके उसने क्या किया, उसने एयर एयर यू के का उसने पायलट का पायलट को बोला तू हट, मैं मैं उड़ाऊंगा, अभी पब्लिक एक्ट हो गया। तो इस एक्शन को करने के लिए ये एक मिनिस्टर होना चाहिए जो इस पे कर दे कि हाँ मैं यहां पे साइन कर रहा हूं, मैंने यहां पे लिख दिया साइन, ये ये मेरा साइन है, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि अगर कोई ऐसा एक्ट, कोई अगर वायलेशन होगा किसी कानून का, तो मिनिस्टर की जिम्मेदारी होगी, राजा की नहीं होगी। The king can do no wrong, इसको हम अलग तरीके से मेंशन करेंगे। हाईलाइटर कहां है इसमें? हाईलाइटर ये है, तो इसको बहुत मोटा हो गया ये, इसको ऐसे करते हैं, the king can do no wrong. दिख रहा है ये? देख के मुझे बताना। हाँ दिख रहा है ना। वहां पे बोला जाता है कि जो राजा है वो तो बिल्कुल ऐसा है कि एकदम आसमान से ही उतरा है, डिवाइन पावर है उसके पास, डिवाइन अथॉरिटी है, वो कुछ गलत नहीं कर सकता है। तो ब्रिटेन में कहावत चलती है, the king can do no wrong, जो भी गलत हो रहा होगा वो पार्लियामेंट ही करता होगा, अगर करेगा तो। तो मतलब क्या है कहने का कि इनका कोई भी काम होगा वो काउंटर साइंड होगा बाय ए मिनिस्टर। कोई भी मिनिस्टर, जो भी मिनिस्टर हो, चाहे वो उस, उस पर दस्तखत करे कि हाँ साहब मैं जिम्मेदारी ले रहा हूं राजा के इस, इस उदमबाजी करने की। तो अब अगर ये कोई उदमबाजी कर रहे हैं और वो उदमबाजी is a violation of any law, then the minister would be liable, would be held responsible and would be liable. फिर इन्हीं की गर्दन पकड़ी जाएगी, क्या भैया क्या करवा दिया राजा से, क्यों इनको कहां ले गए उठा के तुम? ये नहीं होना चाहिए। हमारे यहां हमारे यहां बोला जाता है कि there is no provision in the constitution for the system of legal responsibility of a minister. हमारे यहां ही नहीं, हमारे यहां राष्ट्रपति जी के एक्शन ऐसा नहीं है कि एकदम बिल्कुल ही सुप्रीम है और बिल्कुल एकदम डिवाइन अथॉरिटी है, ये है वो है। नहीं, हमारे राष्ट्रपति जी का हमारे राष्ट्रपति जी के खिलाफ सिविल प्रोसीडिंग शुरू हो सकती है, उनको नोटिस दे के उनको सब कुछ कर करा के, खाली सिविल प्रोसीडिंग, दूसरी वाली नहीं हो सकती है। नाउ इसके बाद आगे चलो कि ये कौन लोग होते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में। अब क्या है असल में, तो बात यहाँ आई है ना कुल मिला के कि ये कौन है सर, क्या क्या चाह रहे हैं ये लोग। तो ऐसा है, आदित्य सर आपसे ये कहते हैं कि भाई देखो, तीन तरह के मिनिस्टर होते हैं, मिनिस्टर, मिनिस्टर ऑफ स्टेट, तीसरे डेप्यूटी मिनिस्टर। ये तीन तरह की कैटेगरियां हैं। अब ये तो वो लोग हैं जो प्रॉपर मिनिस्टर हैं, जो रिस्पॉन्सिबल हैं for heading the ministries and departments of the central government. साफ बात है, इनके पास है पूरी पूरी मिनिस्ट्री, जैसे इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है, जैसे like home ministry, defence ministry, finance ministry, external, दिख रहा है कि नहीं, छोटा हो गया शायद ये, तो defence ministry, finance, external affairs, जितनी भी कॉमर्स, सारी जो मेजर मेजर बड़ी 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 मिनिस्ट्री है वो सारी की सारी एक किसी मिनिस्टर को सौंपी जाती है और बोलता बोला जाता है कि पोर्टफोलियो अब आपके पास है, अब ये अब ये मंत्रालय आपको संभालना है और जिम्मेदारी आपकी है, ठीक है। They are members of the cabinet also and they attend its meetings and play an important role in deciding policies. कि हाँ भाई, अब इनकी जिम्मेदारी बना दी गई। अब इनको बोला गया कि साहब आओ मीटिंगों में आओ, चलो आपको आपके पास मंत्रालय है पूरा पूरा, हर दिन सुबह आना है और पी एम जी आते हैं सुबह छह बजे मीटिंग में, आ जाना छह बजे से पहले ही, ठीक है साहब आ जाएंगे। नेक्स्ट आते हैं हमारे मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट। कई बार आपने राज्य मंत्री सुना होगा। तो मिनिस्टर ऑफ स्टेट दो तरह के हो सकते हैं, या तो वो इंडिपेंडेंट चार्ज होंगे या तो वो अटैच्ड टू कैबिनेट होंगे। ये क्या होता है इंडिपेंडेंट चार्ज माने कि उनके पास एक प्रॉपर अपनी एक मिनिस्ट्री है और वो कैबिनेट मिनिस्टर जैसा ही काम करते हैं। जैसे किरेन रिजिजू जी, पहले इनके पास लॉ मिनिस्ट्री थी, लॉ मिनिस्ट्री से हटा के इनको बोला गया कि अब से आप संभालिए ministry of earth science, ministry of earth science ये संभालेंगे and he will perform the same function in relation to their ministries departments as cabinet ministers do. जैसा जैसे कैबिनेट मिनिस्टर्स काम करते हैं ऐसा ही काम ये भी करेंगे, पर ये कैबिनेट का हिस्सा हो ना हो इस पे श्योरिटी नहीं है, ठीक है। ये कैबिनेट मीटिंग्स में अगर बुलाए जाएंगे तो ये जाएंगे, वरना तो नहीं जाएंगे। दूसरे तरह से होते हैं मिनिस्टर, जैसे आ, इन सर का नाम है श्रीपद नायक जी। तो श्रीपद नायक जी क्या हैं, ये अभी हैं मिनिस्टर, अभी हैं minister of state for ports, water authorities, ये सारे मिनिस्टर हैं। तो इनके पास ये एक अटैच है किसी बड़ी आ, किसी बड़ी मिनिस्ट्री से। अब इनके पास या तो चार्ज हो सकता है किसी एक डिपार्टमेंट का या एक दो डिपार्टमेंट का, भाई एक मंत्रालय बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं। अब फाइनेंस, ये अब भाई फाइनेंस मिनिस्ट्री है तो उसमें डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स भी है, उसमें डिपार्टमेंट ऑफ फलाना बजट भी है, डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर भी है। तो ऐसे कोई डिपार्टमेंट पकड़ा दिया इनको कि साहब आप ये वाला डिपार्टमेंट देखते रहना। फाइनेंस मिनिस्टर बड़ा है, आपके पास ये डिपार्टमेंट है, एक और फाइनेंस एक एक और एक और उनका भाई कोई मिनिस्टर ऑफ स्टेट हो सकता है।
फाइनेंस का, उसके पास कोई और काम होगा। तो he can be charge of a department of one ministry, हो सकता है भाई इनके पास दे दिया, या he can be allotted specific items of work related to the ministries. उनको कोई स्पेसिफिक काम पकड़ा दिया, साहब आपका यही काम है, अब पांच साल यही करोगे आप, या पांच साल से नहीं पहले जब तक आप पी एम खुश हैं आपसे तब तक तब तक आप यही काम करते रहोगे। अब ये सारे के सारे मंत्री दल का हिस्सा कहलाते हैं काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, पूरा का पूरा बहुत बड़ी बॉडी हो गई, सत्तर अस्सी लोग हो गए ये। अब ये सत्तर अस्सी लोगों में ऐसे बांटी गई है कि साहब होम मिनिस्ट्री है, होम मिनिस्ट्री के अंडर एक तो बी एस एफ का पूरा होगा, एक सी आर पी एफ का होगा, एक किसी के और डिपार्टमेंट का होगा, लॉ एंड ऑर्डर होगा, तो बहुत चीजें आ गई। अब होम मिनिस्ट्री में कोई minister of state for home affairs बना दिए गए, उनके पास कुछ कुछ डिपार्टमेंट पकड़ा दिए होम मिनिस्ट्री के, फिर कोई और होंगे, ऐसे करके डिपार्टमेंट बांट दिए गए। Allotted specific items of work, पर लेकिन इन दोनों केस में they work under the supervision and guidance as well as under the overall charge and responsibility of the cabinet minister. दोनों केसों में चाहे कोई इनको कोई इनको इंडिपेंडेंट एक कोई डिपार्टमेंट दे दिया गया कि साहब करते रहना, पूछ लेंगे दो साल बाद रिपोर्ट मंगाएंगे आपसे, या आपको बोला गया कि एक मिनिस्ट्री का एक वर्क है, सिंपल वर्क है, संभालो इसको। दोनों केस में क्या होगा, ये किसी बड़े कैबिनेट मिनिस्टर के नीचे ही काम करेंगे। तीसरे होते हैं डेप्यूटी मिनिस्टर। डेप्यूटी मिनिस्टर, ये रैंक ऐसे कम होती जा रही है, सबसे बड़ी रैंक ये मैं ऐसे लिख दे रहा हूं, वन टू थ्री, ये तीन रैंक्स हैं, ठीक है। सबसे बड़ा मिनिस्टर ये कहलाएंगे, उसके बाद मिनिस्टर ऑफ स्टेट आते हैं, फिर आते हैं डेप्यूटी मिनिस्टर, ठीक है। डेप्यूटी मिनिस्टर क्या कह रहे हैं, they are attached to the cabinet ministers और मिनिस्टर्स ऑफ स्टेट। ये अटैच ही होंगे, इंडिपेंडेंट चार्ज नहीं मिलेगा इनको। नाउ या तो अटैच होंगे किसी कैबिनेट मिनिस्टर के साथ या किसी मिनिस्टर ऑफ स्टेट के साथ, या तो इनके साथ अटैच हो गए या इनके साथ अटैच हो गए, किसी ना किसी में। And assist them in their administrative, political and parliamentary duties. तीन तरह की ड्यूटी मिल गई उनको, या तो प्रशासनिक या राजनीतिक या कोई पार्लियामेंट्री, कि भाई संसदीय कोई ड्यूटी भी निभानी है, वही वही करा लाए, लाओ चले गए, हम ही चले गए। सर आप बहुत बड़े मिनिस्ट्री आपके पास, आप दुनिया दुनिया घूमो, आप वहां जाके डील करके आओ, मैं आपके नाम पे वहां जाके साइन कर आऊंगा, ये काम हो सकता है। And they are not members of the cabinet and they do not attend cabinet meetings. नहीं, इन आप दूर के हो थोड़ा, आप थोड़ा जूनियर हो, अभी नहीं। कैबिनेट मैंने कैबिनेट में आते हैं इंपॉर्टेंट लोग, बहुत ज्यादा एकदम जैसे कहते हैं ना एकदम क्लोज लोग, वो रहेंगे। इसके बाद एक चौथी तरह की बॉडी है, पर इसका कभी यूटिलाइजेशन हमने ज्यादा देखा नहीं है, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीज ये बोला गया है। ये हम कहते हैं सड़सठ के बाद से तो कोई पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हमें मिला ही नहीं है, पर ये क्या करते थे, members of the last category of the council of ministers which is also known as the ministry. अब ठीक है, हैं तो हैं ये लोग, they have no department under their control. जब डिपार्टमेंट ही नहीं है तो क्या करोगे क्या इनका। Now they are attached to the senior senior ministers and assist them in the in the discharge of their parliamentary duties. खाली पार्लियामेंट के काम के लिए इनको रख लिया गया है कि साहब पार्लियामेंट में संसद में जाना है, वहां जाके कई बार ऐसा होता है हम संसद में देखते हैं अटेंडेंस लगती नहीं है, पार्लियामेंट के लोग आते नहीं है ज्यादातर एमपीज, तो एक काम करना तुम पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बन जाओ उनके भाई हमारे, और तुम चले जाना। और ये खाली पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट होता है, पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट। अब ये होगा तो फिर किसी को बना दिया गया, भाई पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हो तुम मेरे, तुम एक काम करना मेरे नाम पे चले जाना, या मेरे नाम पे पार्लियामेंट में जो एक लेटर आया मेरे नाम से, इस पे तुम इसका तुम रिप्लाई करके भेज देना, ऐसा कुछ हो सकता है। सड़सठ के बाद से no parliamentary secretaries have been appointed, नहीं जरूरत पड़ी इनकी, except during the first phase of Rajiv Gandhi government. बस एक बार जरूरत पड़ी, उसके बाद हमने कभी बात ही नहीं करी इनकी। अब deputy P M, deputy P M, Council of Ministers may also include a deputy prime minister only for political reasons. Again political reasons कि साहब अब गठबंधन की सरकार है, सबकी मिलीजुली सरकार है, तो कोalition गवर्नमेंट। अब ऐसे में क्या होगा, एक पार्टी कहेगी अरे यार पी एम तो तुम्हारा है, हमारे पास क्या दिया तुमने, हमारे पास तुमने एक मिनिस्ट्री एक मिनिस्ट्री दे दी है, एक मिनिस्ट्री ये दे दी है, ऐसे नहीं चलेगा। फिर पार्टी बोलेगी अच्छा ठीक है गठबंधन में रहना है, लेकिन तो एक काम करो तुम बन जाओ मेरे डेप्यूटी पी एम, बस काम खत्म, बड़े आदमी बन गए अब तुमको, अब काम करना है अच्छे से, मेरे नाम पे खूब एक्शन भी लेना, जो भी करना, बातें करना लोगों से, तो ये आप कर सकते हो। Deputy prime ministers are appointed mostly for political reasons, खाली बस राजनीति, इनके तुष्टिकरण के लिए, इनकी बातें मनवाने सुनवाने के लिए एक पार्टियों की हमने कर लिया, डेप्यूटी पी एम बना लिया। अब फर्क देख लो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स में भी और कैबिनेट में भी, क्योंकि दोनों बार हमने ये वर्ड खूब सुने हैं और दोनों बार कभी कभी ये वर्ड इंटरचेंज भी हो जाते हैं, पर इनमें डिफरेंस है। डिफरेंस कैसा है मैं बता रहा हूं। सी ओ एम जो होता है, it's a bigger body consisting of sixty to seventy ministers, बहुत होते हैं इसमें। यहां है खाली पंद्रह से बीस मिनिस्टर कैबिनेट में। कैबिनेट छोटी बॉडी, छोटे लोग, पी एम के साथ रोज के उठने बैठने वाले लोग, and it is part of the council of ministers. C O M is not part of cabinet, cabinet is part of C O M. Now यहां पे तीन तरह के मिनिस्टर हम देखते हैं, cabinet ministers, minister of state, deputy P M, भाई sir deputy ministers. Now it does not meet as a body to transact government business, it has no collective functions. Now this body, it always meets as a body frequently and usually once in a week to deliberate and take decisions regarding the transaction of government business. यही तो मेन लोग हैं, यही तो सारे मंत्री हैं, यही तो बड़े बड़े कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं, यही तो सारे वजीर हैं। कोई फाइनेंस, कोई भाई फाइनेंस वजीर है, कोई डिफेंस का वजीर है, कोई विदेश मंत्रालय का वजीर है। तो ये वो लोग हैं जिनको डेली तो हफ्ते में तो मिलना ही पड़ेगा, बैठ के बातचीत करो भाई कैसे चलाना है देश आगे, कौन सा लॉ पास करना है, किस देश से सहमति करनी है, कहाँ कोई जंग वंग कोई जासूस वासूस भेजने है तो बताओ क्या करना है। तो ये इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्रियां हैं या इंपॉर्टेंट काम चल रहा है, इंपॉर्टेंट सरकार का बिजनेस रन हो रहा है, यहां आपको बैठना पड़ेगा। एंड कई दफे ऐसा होगा कि जब आप जब आप इन जब आप सेक्रेटरी बन के मिनिस्टर्स के साथ बैठोगे तो आपको बहुत मिनिस्टर्स के साथ अपने अपने आपके बॉसेस हैं वो टेक्निकली, तो आपको बॉसेस के साथ जाना पड़ेगा कैबिनेट मीटिंग्स में, और मिनिस्टर्स तो बैठ गए जाके टेबल पे, एक दूसरे एक दूसरे को देख रहे हैं। अब आप बैठे हो पीछे वाली कुर्सी पे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में, तो आप टेबल पे तो नहीं हो पर आप टेबल के पीछे जाके बैठे हुए और नोट किताब लेके बैठे हुए। सेक्रेटरी, सेक्रेटरी मींस क्या कि असिस्ट करने वाला, हेल्प करने वाला। तो आप बैठे हो और जो लोग ये लोग बातें कर रहे हैं लिखते जा रहे हो, लिखते जा रहे हो, लिखते जा रहे हो, लिखते जा रहे हो। यही आपका काम होगा कि सारी बातें लिख ली और पूरी इस बात पर डिस्कशन कर लिया, इनको क्या चाहिए अगली मीटिंग से पहले तक इनको लाके वो दे दूं मैं।
या वो करवा के दे दूं मैं, वो बात है। This is vested with all powers but in theory. बस सी ओ एम जो संविधान में लिखा हुआ है वो सी ओ एम तो है, उसके पास वो it will aid and advise, पर it theory में है। प्रैक्टिस में क्या होता है, powers of the council of ministers इसके पास होती हैं, कैबिनेट के पास। Cabinet exercises the powers of the council of ministers in practice, ये चीज हो गई। नेक्स्ट आ जाओ, its functions are determined by the cabinet. जो ये बड़े मंत्री जो होते हैं कैबिनेट वाले, जो सीनियर मिनिस्टर हैं, जो कैबिनेट जो जो रोज बैठते हैं उठते बैठते हैं, वो सत्तर अस्सी लोगों के लिए बताएंगे तुम्हें क्या करना है। Now cabinet, it directs the council of ministers by taking policy decisions which are binding on all ministers. साफ बात है, मिनिस्टर्स के ऊपर बाइंडिंग है। अब कैबिनेट ने जो बोल दिया वो तो इन्हें मानना ही पड़ेगा, कोई सवाल ही नहीं है, डाउट ही नहीं होना चाहिए उसमें। This implements the decision taken by the cabinet. Cabinet ने जो फैसला लिया है वो ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स इंप्लीमेंट करवाएगा, करवाएंगे भैया, ठीक है। अब कोई मिनिस्टर है, वो मिनिस्टर है कोई छोटी सी चीज का, जैसे मिनिस्टर ऑफ फिशरीज, अब ठीक है कोई बहुत इतना पैसे वाली संस्था नहीं, डिफेंस मिनिस्ट्री एक अलग चीज है, ठीक है। Minister of port, shipping, waterways बड़ी मिनिस्ट्री है, बहुत बड़ा उसमें इन्वेस्टमेंट है, बहुत बड़ा उसमें ग्रोथ का एवेन्यूज है, तो ठीक है भैया। अब वो एक बड़ी बॉडी है, अब जो वो मिनिस्टर बोलेगा वो तो मिनिस्ट्री भाई मिनिस्टर ऑफ फिशरीज को मानना पड़ेगा, सुनना पड़ेगा। ठीक है साहब, आप कैबिनेट मेंबर हो, मैं खाली काउंसिल में हूं, मैं पूरे मैं पूरे मंत्री मैं पूरे मंत्रिमंडल में एक मंत्री हूं, आप तो हो भैया कैबिनेट के मेंबर। तो supervises the implementation of its decisions by the council ministers. जो ये डिसीजन इंप्लीमेंट करवा रहे हैं इन्हीं लोगों का, ये बॉडी उसको सुपरवाइज करती है कि करवा रहे हैं कि नहीं करवा रहे हैं सही से। या it is a constitutional body, संविधान में इसका उल्लेख है, सेवेंटी फोर सेवेंटी फाइव दोनों दोनों बार इसकी बात हुई है कि साहब एड एंड एडवाइस करेंगे ये राष्ट्रपति जी को, ये सब ये करेंगे। कैबिनेट को हमने थ्री फिफ्टी टू में इंसर्ट किया है by the forty fourth amendment act, हमने इंसर्ट किया है। कैसे कैसे? It did not find a place in the original text of the constitution. शुरू में कभी था ही नहीं। नेहरू जी जब जब पहली बार जब पी एम बने उस समय उनके पास कैबिनेट नहीं थी, उस समय उनके पास थी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स और राष्ट्रपति जी थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो राजेंद्र प्रसाद जी को जो सलाह दी जा रही थी नेहरू के द्वारा वो थी एकदम पूरी पूरी मंत्रिमंडल की एक साथ मिली हुई एडवाइस, सुलझी हुई एडवाइस। यहां पे its size is determined by the prime minister. P M चाहते हैं मेरी मेरी काउंसिल मिनिस्टर कितनी हो, चाहे पचास लोग हो चाहे चालीस लोग हो, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मेरा मन है मैं चाह रहा हूं एक आदमी को मैं बारह मिनिस्ट्री दे दूं, मेरा मन है, मैं मैंने दे दी, लो और बताओ, तो ये दे सकते हैं। Classification into a three tier body, cabinet ministers, minister of state और डेप्यूटी मिनिस्टर्स। यहां क्लासिफिकेशन हो रखा है। Is based on the convention of parliamentary government as developed in the in in U K. Britain में ऐसा ही है, ब्रिटेन में ऐसा ही होता था, कैबिनेट मिनिस्ट्री एक होती है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट एक बनेंगे, डेप्यूटी भाई एक जो डेप्यूटी मिनिस्टर होंगे वो एक बनेंगे। Now salaries and allowance act of nineteen fifty two, ये वो एक्ट है जिनके तहत इनके इनके वेतन, इनका अलाउंस, इनका भत्ता, सब चीजें तय होती हैं। It defines, यही डिफाइन कर देता है कि मिनिस्टर कौन है as a member of the council of ministers by whatever name called and includes the deputy P M.
deputy minister also. यानी कि इसकी वजह से एक मिला है एक legal sanction. Legal sanction, sanction क्या होगा? सैंक्शन माने ये हो गया कि हां अब एक कानूनी कानूनी रूप से एक पूरी औकात दिख रही है कि सैलरीज एंड अलाउंस एक्ट की वजह से मैं हूं एक भले ही मंत्री दल में एक छोटा मंत्री हूं, पर मुझे कानूनी संज्ञा मिली हुई है कि हां मेरे पास एक लीगल सैंक्शन है और मे, मेरी ये रैंक है, मैं, मैं इस मैं इस कैलिबर का मंत्री हूं, मुझे इतनी मिलनी चाहिए। नाउ यहां पे ऐसा कुछ है ही नहीं, यहां कभी बोली नहीं गई, कैबिनेट की बात कभी संविधान ने करी नहीं है। कैबिनेट में तो हमने, कैबिनेट वर्ड तो हमने डाला है खुद नाइनटीन सेवेंटी एट में। अब ये इसका जो रोल है इन our राजनैतिक एंड एंड भाई प्रशासनिक सिस्टम में, ये जो रोल है ये it is based on the convention of the parliamentary government as developed in Britain. मतलब इसके लिए कोई एक्ट नहीं आया जैसे इसके लिए आया है salary and allowance act of ministers, तो नहीं आया तो नहीं आया। अगला एक डिफरेंस और है, ये है it is collective responsible to the lower house of the parliament. है ही है, क्या करें, रहेगा रहेगा। It is it enforces the collective responsibility of the council of ministers to the lower house of the parliament. ये जो चाहते हैं वो इनको बोलना पड़ता है लोकसभा में, क्या करें, बोलेंगे भाई, क्योंकि ये बड़े सीनियर मिनिस्टर्स हैं, इनकी इन ये लोग सुनेंगे इनकी, ये रहेगा। अब ये रहता है। अब जब कैबिनेट के जब इतने हम फीचर पर डाले तो हमने इनका देख लें कि देखो रोल कितने कितने निभा रहे हैं ये, कैसे कैसे। अभी हमने देखा था हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है ये देश में, highest decision making authority in our politico in our politico administrative system. हमारा प्रशासनिक राजनैतिक तंत्र जितना है इसमें ये हाईएस्ट फॉर्म पे हैं, डिसीजन ले लेते हैं और डिसीजन इनका मानना पड़ेगा राष्ट्रपति को। क्या किया जाए? Chief policy formulating body of the central government, ये आपका गोल होगा। आपका गोल अभी देखो तीन तरह के ऑफिसर बनोगे आप, पहले तो जूनियर लेवल ऑफिसर हो, फिर मिड लेवल का आपका करियर आएगा, फिर आपका करियर आएगा हाई लेवल ऑफिसर हो आप। तो जब आप हाई लेवल करियर में जब पहुंच जाओगे तब आप पॉलिसीज बनवाओगे, पॉलिसीज फॉर्मुलेट करवाओगे, फिर पॉलिसीज इंप्लीमेंट करेंगे आपके जूनियर्स जो बाद में सिविल सर्विस एग्जाम रिक्रूट करके आए होंगे, क्लियर करके आए होंगे, तब तक तो आप पहुंच चुके हो ऊपर, और आपने पॉलिसी में आप बदलाव ला सकते हो, पॉलिसी आप नई कर सकते हो, पूरी एकदम नई पॉलिसी लिख डाले वो भी कर सकते हो आप। It is the supreme executive authority of the central government. Supreme executive authority, central government की एग्जीक्यूटिव जो पावर बैठती है वो काउंसिल कैबिनेट के पास बैठती है। कैबिनेट खड़ा होता है तो कैबिनेट कह देता है भाई हम सब ने राजी कर लिया है कि पाकिस्तान पे बाला कि भाई पाकिस्तान पे ड्रोन स्ट्राइक करनी है, हमले करने हैं, एयर स्ट्राइक कर देंगे हम, तो कर देंगे। फिर फिर उसमें कोई डिस्कशन नहीं होगा, उसके बाद done. Chief coordinator of the central administration, यही होते हैं। ये सारे काम तालमेल सारे करवाते हैं, defence, finance, foreign, home ministry, सारे कॉमर्स मिनिस्ट्री जितने भी हैं। It is advisory body to the president and its advice is binding on them. मानना ही पड़ेगा राष्ट्रपति जी को। क्या है, राष्ट्रपति जी को कैबिनेट तैयार है तो क्या करेगा, क्या करेगा काजी जब जब मियां बीवी राजी, वो चीज है। Chief crisis manager and thus deals with all emergency situations. जब गलवान क्लैश हुए थे तो कैबिनेट रात भर बैठी रही थी, पूरा डिस्कशन चल रहा था, भयंकर डिस्कशन चल रहे थे, कैसे इनको जवाब देना है, कैसे चाइना ने जो ये आज गुस्ताखी करी है इसको कैसे जवाब देंगे। तो deals with all major legislative and financial matters. भाई जितने कानूनी काम होंगे, जितने पैसे वाले काम होंगे, इनकी जिम्मेदारी है, ये सारे कामों को डील करेंगे, सी ओ एम से करवाएंगे, अपने आगे आपके जैसे ऑफिसर्स के थ्रू उन कामों को इंप्लीमेंट करवाएंगे कि हाँ साहब हमारा फरमान आ गया, हमारा मन है कि ये कानून होना चाहिए, हो जाना चाहिए, और आप जानो कैसे होगा। Now exercises control over higher appointments like constitutional bodies and senior secretariat administrators. जब आपका हाई लेवल करियर, जो मैं आपसे कह रहा था यहां पहले भी, जब आप यहां हो तब आप ऐसी पोजीशन में होगे कि आपका अपॉइंटमेंट होगा सी ए जी की पोस्ट पे, अटॉर्नी जनरल की पोस्ट पे, या कोई फाइनेंस कम भाई फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन की पोस्ट पे। तो ऐसे केसेस में क्या होगा कि आपका नाम क्या होगा, आपका नाम यू पी एस सी या कोई और संस्था चुन के भेज देगी कि हाँ ये ऑफिसर है दो हज़ार तेईस बैच का, दो हज़ार चौबीस बैच का, पच्चीस बैच का, अब ये ऑफिसर बहुत अच्छा रहा है, हम इसको पूरा परख चुके हैं, ऑफिसर परफेक्ट है, और आप इसको बना सकते हो अपना सी ए जी, अपना सी V C, chief vigilance commissioner या चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, कुछ भी आप कह लो उसको। तो आपको अगर ये बनाना है, आपका नाम जा चुका है ऊपर कैबिनेट के पास जा चुका है, कैबिनेट के सारे मंत्री दल, सारे मंत्रियों ने अपने सेक्रेटरी सलाह लेके कि हाँ भाई ये नाम आया है, ये नाम सही है ऑफिसर, ये परफेक्ट है, और आपके ऑफिसर्स जूनियर हों, सीनियर हों, आपसे बड़े हों, जो भी हों, तो बोलेंगे कि हाँ सर इसका इनका ए सी आर हमने देखा हुआ है, ये इनका जो ए सी आर रिपोर्ट आई है परफेक्ट है सर, एकदम स्पॉटलेस करियर है, एकदम शानदार करियर है, तो इस ऑफिसर को बनाओ और इस ऑफिसर को अपना हम बनाएंगे सी ई सी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर। तो वो वो अपॉइंटमेंट करवाई जाएगी, आ, वो अपॉइंटमेंट फिर कैबिनेट जिम्मेदारी लेगा कि हाँ साहब इनके नाम की भी सहमति, इनके नाम की सहमति जाएगी, अपॉइंटमेंट करेंगे राष्ट्रपति जी, उनको राष्ट्रपति जी को तो करना ही पड़ेगा भाई, क्या करें, आया नाम तो दे दो। Deals with all foreign policies and foreign affairs, के कौन से दुश्मन देश से या दोस्त देश से क्या डीलिंग करनी है, क्या करना है, सब काम खाली खाली कैबिनेट को ही देखना पड़ेगा। कैबिनेट माने पी एम प्लस उनका एकदम क्लोज वाला इनर सर्कल वाला कैबिनेट। Now कई सारे पॉलिटिकल साइंटिस्ट रहे हैं, थिंकर्स रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट रहे हैं, इन्होंने कैबिनेट सरकार के लिए कई सारे डिस्क्रिप्शन दिए हैं, कमेंटबाजी करी है। कमेंटबाजी का मतलब होता है कि उसको आ, उसको एक कोट दिया है, फ्रेज दिया है। तो अब देख लेते हैं, जैसे रामजी मुएर साहब बोल रहे हैं, cabinet is the steering wheel of the ship of the state.
कि जो स्टेट का जो जहाज है उसका स्टीयरिंग व्हील है कैबिनेट। कितनी अच्छी बात है, हम खुश हो रहे हैं, देखो मुस्कुरा भी रहे हैं हम, वाह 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 वाह, कि जो कैबिनेट है वो कितनी अच्छी चीज है। दूसरी चीज इन्होंने बोली कि <laughs> ये डिक्टेटरशिप भी हो जाती है कैबिनेट की, तानाशाही भी हो जाती है। लो गुस्सा भी हो गए हम कि ऐसा क्यों बोल रहे हो सर, आप तो ऐसी बात कह रहे हो कि जैसे ये तो कितनी खराब बात है। तो उन्होंने कहा हाँ आप देखोगे तो ऐसा ही है, क्योंकि कैबिनेट के पास a body which wields such powers as these may fairly be described as omnipotent in theory, however incapable it may be of using its omnipotence. कि भाई ये बॉडी के पास इतनी एब्सोल्यूट पावर दे रहे हो आप, तो इसकी अथॉरिटी नहीं हो जाएगी? ये दस बारह पंद्रह बीस लोग मिलके कुछ भी पावर कर सकते हैं, ये ऑमनीपोटेंट है। ऑमनीपोटेंट माने सर्वशक्तिशाली हैं। तो इस इस सर्वशक्तिशाली को इतना ऊपर तगड़ा मत बनाओ, इसको थोड़ा सा कमजोर रखो। देख रहे हो, very sad, very very unhappy. Now इन्होंने बोला, John Marshall sorry John Marriott ji ने, कि कैबिनेट जो है it is the pivot around which the whole political machinery revolves. समझ गए ना क्या होता है ये? ये होता है पिवट माने ये। अब यहां से ही सारे स्पोक्स निकल रहे हैं। तो ये जो पहिया होता है, इस पहिए में क्या है कि सारे के सारे जितने जो स्पोक्स निकल रहे हैं सारे के सारे इस पिवट में से निकल रहे हैं। ये पिवट के अराउंड ये पूरा पहिया घूम रहा है ऐसे, या उल्टा भी करा लो, ऐसा भी घुमा लो इसको, क्या फर्क पड़ रहा है। तो घूम रहा है खाली कैबिनेट के अराउंड ही, कैबिनेट घुमा रही है। Cabinet is the central pivot, ये हो गया। Now cabinet is a solar orb around which the other bodies revolve. Orb माने एक ऐसा कुछ मान लो, आ, एक ऐसा कोई रत्न मान लो, कोई ऐसा सिस्टम मान लो, सोलर सूरज की तरह मान लो कि ये सूरज है और ये सूरज के हमने प्रकाश निकाल लिया, ये देखो कितना अच्छा सूरज है हमारा। आज आदित्य एल वन के नाम पे हमारा भारत ने एक मिशन भी लॉन्च कर दिया है। अब इस सूरज के अराउंड कई सारे लोग चक्कर लगा रहे हैं, कई सारे प्लैनेट्स घूम रहे हैं इसके अराउंड। तो ये वो सोलर ऑर्ब है हमारा सिस्टम का, जिसके around Earth, Mercury, Venus, Mars सब घूम रहे हैं। Now cabinet is the magnet of policy, के कैबिनेट है वो चुंबक जो नीति तय करती है, जो हमेशा जो एक पॉलिसी मेकिंग बॉडी है, जो पॉलिसी बनवा रही है। बैकहॉट साहब कह रहे हैं cabinet is a hyphen that joins the bucket that binds the executive and legislature and department of together. कि क्या है? लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव डिपार्टमेंट, ये जो है, तो ये जो हाइफन है, ये जो डैश है, तो ये डैश ही कैबिनेट है, बस और कुछ नहीं है। इतनी इतनी बातें हैं। नेक्स्ट कम्स इवोर जेनिंग साहब, जो इनका जिक्र हमारा चैप्टर नंबर टू से ही चल रहा है, सॉरी। तो ये कह रहे हैं कि कैबिनेट जो है वो कोर है ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम में, एंड ये होल्ड करता है सही इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल सिस्टम में भी। It provides unity to the British system of government. हमारे यहाँ भी वही है कि जब तक कैबिनेट स्ट्रांग है तब तक पूरी यूनिटी है सरकार में, फिर पूरी एकजुटता है। एल एस आमरी साहब कह रहे हैं कि cabinet is a central directing instrument of government.
आसान कोट है, इनका कोई कोर्ट में कोई दम है भी नहीं। कितनी कितनी बेकार सी कोट देके चले गए, उनके वॉर के सामने कितनी सिंपल सी कोट लग रही है ये। Now comes kitchen cabinet, रसोई रसोई कैबिनेट। रसोई में काम नहीं हो रहा है, काम हो रहा है कैबिनेट का ही काम है। अब कैबिनेट में पंद्रह बीस लोग हैं, ठीक है, पर मैं कैबिनेट से भी पंद्रह बीस में से भी कुछ पांच चार पांच लोग निकाल लूं। A small body consisting of the prime minister as its head and some पंद्रह बीस मोस्ट इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स। लो निकाल लिए, ये तो मेरी कैबिनेट हो गई। अब इनर कैबिनेट मैं निकालूं इसमें से, किचन कैबिनेट, उसको मैं क्या बोलूंगा, मतलब मैं इसको बनाना चाह रहा हूं अगर आपके लिए तो कुछ इस तरीके से, ठीक है। अगर ये एक, ओ ये क्या हुआ, आ, नो ऐसे नहीं, कलर अलग करेंगे इसका, कलर करेंगे इसका पीला। सो, एक सर्कल ये है, आ, हाँ एक सर्कल ये है, ठीक है, इसको मैं थोड़ा बीच में कर देता हूं। अब इसके बाद एक सर्कल और अंदर का हो गया, ये बन गया। अब मैंने क्या करा, मैंने बोला कि ये तो है मेरा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, अच्छा ये है मेरा कैबिनेट, कैबिनेट, ठीक है, और ये हो गया मेरा किचन कैबिनेट। समझ में आ गई बात क्या है कि काउंसिल मिनिस्टर हमारे साठ सत्तर लोग जितने हैं, उसके अंदर कैबिनेट हमारी पंद्रह बीस लोग। अब मैंने और छोटा कर लिया उसको, किचन कैबिनेट बोल दिया इसको। Prime minister and two to four P M और दो चार लोग और जो बहुत इन्फ्लुएंशियल होते हैं, इन्फ्लुएंशियल कॉलीग्स, एकदम रोज के उठने बैठने वाले, जिनको बस आंखों आंखों में इशारों में बात हो जाए कि हाँ अटैक कर दें, हाँ करो, ऐसे वाली बात, बिल्कुल आंखों आंखों में हम्म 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 ये वाली बात। तो उनको बोलते हैं कि भाई ये किचन कैबिनेट है, in whom he has complete faith and with whom he can discuss every problem. भाई अब मैं अगर पीएम हूं, मैं यार मुझे डर है कि मैं किस पे भरोसा करूं, कौन, कोई ऐसा तो नहीं कोई बिक जाएगा इनमें से, ये पूरे जो पूरा मंत्री दल है ये सब है। तो मैंने अपने चुन के कुछ दो चार नाम ऐसे रखे हुए हैं जो अपने पर्सनल हैं, मेरे बहुत सगे हैं, बहुत क्लोज हैं, और मैंने बोल दिया है कि देखो तुम पे भरोसा कर रहा हूं मैं और तुम मेरे पर्सनल हो, अब मैं तुमसे कई बार ऐसा सवाल पूछूंगा जिसका जवाब मुझे मिल नहीं रहा है, मेरी मेरी हेल्प करना, मुझे गाइड करना, ठीक है। नाउ इसको हम बोलेंगे कि ऐसे दो चार लोगों को ढूंढने के बाद कि हाँ ये है प्राइम मिनिस्टर की किचन कैबिनेट, मतलब रसोई में। अब ये वर्ड आया है ब्रिटेन से, क्योंकि ब्रिटेन में प्राइम मिनिस्टर्स जो भाई जो टेन डाउनिंग स्ट्रीट है तो प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस है, वहां पे प्राइम मिनिस्टर घर पे भी काम करते हैं अपने, तो वहां से क्या होता है टेन डाउनिंग स्ट्रीट से कई बार आ, जो नीतियां होती हैं, पॉलिसी होती हैं, वो जाती हैं कैबिनेट के पास।
बड़ी कैबिनेट जो पंद्रह बीस लोगों की बॉडी है ये वाली, और तय तो हो गई यहीं के यहीं अंदर ही अंदर, यहाँ तय हो गई बात, फिर यहाँ जाएगी, फिर यहाँ के यहाँ जाएगी, यहाँ के यहाँ लोकसभा में जाएगी, ऐसे होता है। तो इसको हमने बोल दिया किचन में ही बात बात हो गई, वहीं के वहीं अंदर हमने एक नीति पकाई और सर्व कर दी पूरी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स को, कैबिनेट को। ये है, अब इसी को डील करना जो है। Now composed of not only cabinet ministers, यहाँ पे खाली कैबिनेट मिनिस्टर नहीं है, यहाँ पे हो सकता है कि कोई आउटसाइडर भी हो, जैसे पी एम के फ्रेंड, पी एम के कोई फैमिली मेंबर, पी एम का कोई भी कोई ऐसा जो मेंबर जिस पर वो ट्रस्ट करता हो, जिस पर भरोसा करता हूं, क्योंकि हर पर्सन का कोई ना कोई ट्रस्टवर्दी पर्सन तो होता ही है, ठीक है। अब मेरा मैंने मैंने आपसे बात करी, मैंने कहा यार ऐसा है सुनो, परसों ना मैं बनने जा रहा हूँ लॉ मिनिस्टर, और प्लीज़ मेरा आदित्य, मैं यार देखो मैं आदित्य यार, मैंने देखो तुम पे भरोसा किया है, प्लीज़ मेरे भरोसे को तोड़ना मत। आपने कहा ठीक है नहीं तोड़ूंगा। आपने जाके अपनी मम्मी को बता दिया, मम्मी ने जाके पापा को बता दिया, पापा ने जाके किसी और को बता दिया, हर किसी का एक ना तो एक ना एक तो भरोसे का पर्सन होता ही है। लो बात निकल गई, फैल गई। इससे क्या होता है कि सीक्रेसी मेंटेन नहीं हो रही, ये प्रॉब्लम है। तो मैंने क्या किया, मैंने कैबिनेट मिनिस्ट्री में तो देख लिया, मेरे हाँ एक डिफेंस मिनिस्टर भी है, एक होम मिनिस्टर भी है, फाइनेंस मिनिस्टर भी है, एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर भी है, सब हैं, पर मुझे इनमें से पता है कि मेरे भरोसे के दो तीन लोग ही हैं, बाकी नहीं है। अब क्योंकि पब्लिक अपीयरेंस है, मुझे मिनिस्ट्री एकदम से मैं हटा भी नहीं सकता उनको, तो मैं क्या करूंगा, मैंने अपनी किचन कैबिनेट, इनर कैबिनेट बना ली है, अपना इनर सर्कल है मेरा, यहाँ पे मैं अपने सारे बड़े बड़े काम अपने खत्म कर लेता हूँ अंदर ही अंदर, और मैंने सारे काम यहीं कहीं खत्म कर लिए। इसको बोलते हैं किचन में नीतियां पकाई गई और उसको दे दी गई भाई, इसको कैबिनेट, मेन कैबिनेट को, कैबिनेट से वो साइन होकर निकल के काउंसिल मिनिस्टर, काउंसिल मिनिस्टर को तो राजी करना पड़ेगा कि हाँ सब ठीक है, जैसा कह रहे हो वो सही है। फिर आएंगे हम इसके फायदे क्या हैं। पहली बात तो छोटी यूनिट है, साफ बात है, मतलब छोटी है तो जल्दी डिसीजन हो जाते हैं, efficient decision making body than a larger cabinet. Larger cabinet पंद्रह बीस लोग बुलाओ, पूरी उनकी रजामंदी लो, साइन कराओ, हाँ ठीक है डन ओके। नहीं, दो चार लोग बैठ के मिले, बात किए, अटैक कर दें, हाँ हाँ कर दो कर दो डन, मैं तैयार हूँ, ऐसा वाला। तो अब जल्दी डिसीजन हो गया, तुरंत हो गया। Can meet more often, रोज ही मिल सकते हैं, क्या पता शाम को बैठते ही हो साथ में रोज ही, तो वो भी हो सकता है। And deal with business much more expeditiously than the large cabinet, के जल्दी जल्दी डिसीजन ले सकते हैं, जल्दी जल्दी काम निपटाए जा सकते हैं। It helps the P M in maintaining secrecy, जो मैंने बोला आपको कि अपनी गोपनीयता बिल्कुल बरकरार रह सकती है। भाई मुझे नहीं बताना किसी को कि मैं अगले दो महीने बाद नोटबंदी करने वाला हूं, तो अब नोटबंदी अगर करने वाला हूं, अब उसके लिए अगर मैं पूरे काउंसिल मिनिस्टर को बता दूं, काउंसिल मिनिस्टर हो सकता है किसी ना किसी और, और अपने सत्तर अस्सी लोग हैं ये, किसी ना किसी को बता दें, कोई अपने किसी खास को बता दे, नहीं, छुपा के रखो इन बातों को। ऐसी बातें बहुत सीक्रेट सीक्रेट होनी चाहिए, ये देश के ब्लैक मनी को ही तो निकालने की बात है। तो अब उसको मैं क्यों सबको सबको बताऊं, दो चार को बता दी बस बहुत है, बस उससे ज्यादा नहीं। Now On very important political issues पे हम सीक्रेसी अपनी बना के रख सकते हैं। अब हम नहीं बताएंगे कि कब हम बालाकोट स्ट्राइक करने वाले हैं, क्यों बताएं भाई, नहीं बता रहे, खाली दो तीन लोग को पता है, जिनको जिनको जरूरत है उन्हीं को जानना है, उसके आगे किसी को नहीं। इसका नुकसान है, नुकसान क्या है कि it reduces the authority and status of the cabinet as the highest decision making body. जब आपने अंदर ही रसोई में ही खाना बना लिया, अब तो बना के परोस परोस दो, हमें तो खाएंगे वही जो आप बना के दे रहे हो। तो जब आपने अंदर फैसला ले लिया है, अब फिर क्या पूछना, फिर तो हमारी फेट अकॉम्पली है, ये फेट अकॉम्पली कहते हैं इसे। फेट अकॉम्पली मतलब पता है ना, फेट अकॉम्पली, अकॉम्पली ये हो गया। Now it circumvents, circumvents मतलब नेविगेट करके निकल जाती है पूरी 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 जो लीगल प्रोसेस है, लीगल प्रोसेस से नहीं गुजरी, लीगल प्रोसेस के ऐसे निकल के आ गई बाहर सामने, लो सामने आ गए तुम्हारे, पीछे से पीछे से गए और आगे से आ गए सामने। And by allowing outside persons, outside persons, ये एक प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है कि यार सरकार की नीतियां नीतियां एक कोई बाहर, अब यार आप अगर कल को फॉरेन सेक्रेटरी बन गए तो आपने कहा कि यार ऐसा है, मैं आदित्य सर के लेक्चर देखता था, मुझे आदित्य सर बहुत पसंद थे, मैं चाहता हूं कि मेरे एडवाइजर, मतलब मेरे मेरे प्राइम मिनिस्टर के एडवाइजर या फॉरेन मिनिस्टर या फॉरेन मिनिस्टर के एडवाइजर जो हो वो आदित्य सर बन जाए। तो आप कहोगे कि आदित्य सर क्या आप बनना चाहोगे? मैं कहूंगा यार मैं सरकार का हिस्सा नहीं हूं। फिर आप कहोगे नहीं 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 सर आपको नॉलेज बहुत है। तो बोलेंगे कि मैं बोलूंगा कि यार ठीक है मैं एडवाइस देने के लिए आ सकता हूं, पर मैं कोई मिनिस्टर नहीं, मैं कोई चुन के नहीं आया हूं, मेरे पास ऐसी एक्सपर्टीज नहीं है, इतना एक्सपीरियंस नहीं है जितना आपको है। नहीं, तो ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज है कि आउटसाइड पर्सन को हमने अलाउ कर दिया है यहां to play an influential role in the government functioning. और ये पता है कब हुआ था? ये हुआ था नाइनटीन सेवेंटीज की सरकार में, किचन कैबिनेट, जब उस समय फेट अकॉम्पली ये वर्ड बहुत कॉमन हो रहा था। किसकी सरकार की बात हो रही है यहाँ पे? नाउ ये कोई इंडिया के लिए कोई यूनिक चीज नहीं है कि अरे इंडिया में देखो क्या, क्या पहली बार चीज हो रही है। नहीं नहीं नहीं, ऐसा पता क्या होता है, ऐसा यू एस में, ब्रिटेन में कई समय से हो रहा है। व्हाइट हाउस के जब राष्ट्रपति जी कई बार डिसीजन लेते हैं, अपने चुपचाप ले लेते हैं, अकेले अकेले ले लेते हैं, एक दो को बता दिए बता दिए, सेक्रेटरी जिसको इंपॉर्टेंट है उसको बता दिए। ब्रिटेन में जब टेन डाउनिंग स्ट्रीट में जब पी एम रात को बैठते हैं, एक हल्का सा मैसेज छोड़ दिया और बोल दिया कि ये होने वाला है, कहेगा हाँ ठीक है ठीक है ओके मैं रेडी हूँ, कोई बात नहीं। तो हमने ही वहां से देखा है। And it is quite powerful in decision making, in influencing government decisions there. बस जरूरी तो है ये चीज, बढ़िया लगती है, इससे फायदे हैं। यही वो आर्टिकल्स हैं जो हमने इस चैप्टर में आज पढ़े हैं, article seventy four, seventy five, seventy seven, seventy eight, eighty eight. Seventy six कहाँ है यहाँ पे? सेवेंटी सिक्स कहाँ गया? कौन सा आर्टिकल है सेवेंटी सिक्स? इसमें क्यों नहीं है मुझे बताना। नाउ अभी सारे सारे देख चुके हैं। अब यहां पे हमारा ये चैप्टर खत्म हो रहा है, वापस चलते हैं क्वेश्चनों के पास। तो हमारे क्वेश्चन हमसे कह रहे हैं कि सर हमें पहले आप ये बताओ कि जब भी there is a parliamentary system of government in India, क्यों है? Because the Lok Sabha is elected directly by the people, क्या ऐसा है? Parliament can amend the constitution, क्या ऐसा है? Rajya Sabha can not be dissolved, क्या ऐसा है? Council of Ministers is responsible to the Lok Sabha. क्या लगता है आंसर आपको? मैं कहना चाह रहा हूं कि भाई लोग के मेरा parliamentary system of government India में है, क्यों? क्योंकि जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है वो लोकसभा को रिस्पॉन्सिबल है, is responsible to the Lok Sabha. Correct answer is D. Now comes एक और क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हम कर चुके हैं, इस क्वेश्चन का आंसर मुझे आपसे चाहिए। जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है in the centre shall be collectively responsible to the parliament, है पार्लियामेंट को रिस्पॉन्सिबल होता है, पार्लियामेंट को होता है, बताना जरा इसका answer. Now union ministers shall hold the office during the pleasure of the president of India, correct, एकदम करेक्ट, थ्योरेटिकली एकदम यही होती है। The P M shall communicate to the president about the proposal of any legislature for any legislation, correct बात है, ये भी सही है, ये सही, ये सही है। तो answer is two and three. Parliament को रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है भाई सी ओ एम, किसको होता है प्लीज बताइए। नाउ एक और आता है क्वेश्चन कि Parliament of India it exercises the control over the functions of the Council of Ministers through how, through what processes? तो प्रोसेस ऐसी हैं, adjournment motion, question hour, supplementary questions, तीनों आंसर सही है। क्या होता है कि एडजॉर्नमेंट मोशन माने क्या है, हमने एडजॉर्न कर दी सभा, हमने एमपीज ने मिलकर खड़े होकर सरकार से कहा सरकार प्लीज इन बिलों पे बात करो, इन देश में इशू चल रहा है इस पे बात करो, सरकार ये नहीं करेंगे नहीं करेंगे। तो हमने क्या किया, हमने पार्लियामेंट ने मतलब एडजॉर्न हो गया है मोशन और सरकार की जिम्मेदारी बना दी है कि पहले जो नेशनल इशू चल रहा है उस पर उस पर ध्यान दो, ये तुम ये सब सब बातें छोड़ो एक तरफ। तो हमने सरकार तो हमने पार्लियामेंट को एडजॉर्न करा के हमने पार्लियामेंट को एकदम सस्पेंड कर दिया है कुछ दिनों के लिए, सरकार को चेताया है कि देश में इशू चल रहा है इसके ऊपर ध्यान दो, इसके ऊपर एक्शन लो। दूसरे क्वेश्चन our, question पूछते हैं तो पार्लियामेंट एक्सरसाइज करती है अपना कंट्रोल सरकार से। क्वेश्चन our में क्वेश्चन एमपीज पूछते हैं सरकार से, हाँ सर बताइए, रिटर्न में या ओरल में जैसे मर्जी हो आपका, आंसर दो हमको। सप्लीमेंट्री क्वेश्चन, इन क्वेश्चनों के जो आंसर आएंगे उन आंसरों के ऊपर भी सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ये तीनों ये तीनों तरीकों से हमारे पार्लियामेंट एक्सरसाइज करती है control over over the executive. Next question, हम कर चुके हैं इस क्वेश्चन को। When the annual union budget is not passed by the Lok Sabha, मैंने आपको बताया था ये ये होता है M M for money, money bill. अगर मनी बिल फेल हो गया That means it's a dead end. ये डेड डेड एंड है, अब एंड he है। इसके बाद बजट कोई मॉडिफाई नहीं होगा, इसके बाद बजट कोई राज्यसभा के पास नहीं जाएगा, इसके बाद फाइनेंस मिनिस्टर का इस्तीफा नहीं चाहिए, पूरे पीएम और उनकी कैबिनेट का इस्तीफा चाहिए, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का, सब बाहर हो गया। Money bill fail, you are done, खत्म हो गई आपका आपकी दास्तान। यहां पे हमारा क्वेश्चन सारे खत्म होते हैं और क्वेश्चंस के बाद हम यहां पे आ जाते हैं इस क्वेश्चन इस चैप्टर के एंड में। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे टीचर्स डे वाले दिन जो है कैबिनेट कमिटीज। तो तब तक के लिए good bye, stay safe, stay healthy, good luck.